हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। तो मेरे बच्चे, chapter number one relation and function, ये हमने स्टार्ट कर लिया था। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको टाइप्स ऑफ relations, ठीक है, वो सब पढ़ा दिए। टोटल मैंने आपको सेवन टाइप्स करवाई। उसी पे बेस्ड हमारी NCERT में एक छोटी सी एक्सरसाइज है, that is exercise one point one. आज हम उसको कंप्लीट करेंगे। बहुत से बच्चे इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करते हैं। बच्चे प्रॉब्लम कुछ नहीं है, सिर्फ आपको बेसिक जो डेफिनेशंस है ना relations की, वो याद रखनी है। डेफिनेशंस याद हैं तो यहाँ पर आप लेक्चर को कंप्लीट देखो, हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझो, तो आपकी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। ठीक है, देखो इसमें प्रॉब्लम यही है कि जब हम क्वेश्चन को रीड करते हैं तो हमें समझ नहीं आता यार इसको रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव या सिमेट्रिक कैसे चेक करें या कैसे प्रूव करें। बच्चे बहुत सिंपल है, रिलेशन के अंदर कोई कंडीशन दे रखी होती है, यानी रिलेशन जब डिफाइंड किया तो कोई कंडीशन ही होगी ना दो कंपोनेंट्स के बीच में, बस वो कंडीशन को आपने पकड़ के रखना है। उसी कंडीशन से हमने सारी चीज़ें चेक करनी है, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, जो भी हमें पूछा होगा। एग्जाम्पल्स लेते हैं अभी, ठीक है, और ध्यान से पूरा लेक्चर देखना आपने। हर एक क्वेश्चन जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, जो भी उसमें चीज़ें मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें बताऊंगा, अपनी नोटबुक पे उसके नोट्स बना लेना, राइट। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी आपको। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको तीन रिलेशन बता दूं जो आपको आने ही चाहिए हंड्रेड वन परसेंट इस एक्सरसाइज के लिए। Number one, reflexive. Reflexive relation क्या होता है? तो जब भी रिफ्लेक्सिव की बात होगी तो आपको समझना है यार ये वाला पेयर, यानी जिसका फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट सेम है, ऐसे पेयर्स अगर रिलेशन में आप बना पा रहे हो तो वो रिफ्लेक्सिव है। ठीक है, इस डेफिनेशन के बिना तो बात ही नहीं बनेगी। ठीक है, दूसरा आ गया symmetric relation. Symmetric relation में क्या हो रहा है कि अगर कोई पेयर ए बी रिलेशन में है तो उसका जो रिवर्स है वो भी रिलेशन में होना चाहिए, एंड वाइस वर्सा। ठीक है, ए बी अगर है तो बी ए भी होना चाहिए। तीसरा हमारे पास है transitive relation. Transitive relation definition मैंने बता दी है, फिर एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ यार, एक्सरसाइज में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए आपको क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने में। ठीक है, प्रॉब्लम ही बेसिकली <laughs> वही है, क्वेश्चन समझ में नहीं आता इसमें करे कैसे, तो डेफिनेशन पे बेस्ड है, ध्यान से समझना आपने। transitive relation में क्या होता है कि अगर आपके पास ए बी और बी सी इस तरह के दो पेयर रिलेशन में हैं, यानी जिनके अंदर ट्रांजिशन हो रही है, ए से बी फिर बी से सी आ रहे हैं, तो अगर ऐसा हो रहा है तो थर्ड जो पेयर है that is A सी, वो रिलेशन में होना चाहिए। तो अगर ए सी आ गया रिलेशन में तब हम उसको ट्रांजिटिव बोलेंगे। और साथ में इसमें अगर ऐसे वाले पेयर्स जिसमें ट्रांजिशन हो रही है वैसे पेयर हो ही ना, एक भी पेयर ना हो, तब भी वो ट्रांजिटिव होता है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी मैंने आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दी इनकी डेफिनेशन की। तो अभी हम एक्सरसाइज पे चलते हैं, ध्यान से क्वेश्चंस को समझना। स्टार्टिंग जो क्वेश्चन है बहुत सिंपल है, थोड़ा सा मैं टाइम लूँगा। रीज़न हर चीज़ को आपने, हर चीज़ में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ ताकि आपकी प्रॉब्लम खत्म हो जाए सारी। चलिए देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या लिखा है क्वेश्चन में।
जो भी लिखा है आपको हर क्वेश्चन में <laughs> सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव चेक करना है, ठीक है। पूरी एक्सरसाइज ही इसी पे है। आप सीधा अपना रिलेशन पे आओ, ये रहा आपका रिलेशन, ठीक है, आर इस सेट पे वो डिफाइंड है और ये रहा उसका set builder form. Main focus किस पे दे रहा है, मैंने आपको क्या बोला कि आपको पता है रिलेशन के अंदर पेयर्स होते हैं, तो इसने एक पेयर रख लिया एक्स वाई, ठीक है। अब ये जो एक्स और वाई दो कंपोनेंट्स हैं, इन ये आपस में किस तरह से रिलेट किए गए हैं वो उस पर आप फोकस करें। तो एक्स और वाई का जो रिलेशन है वो ये दे रखा है three x minus y equal to zero. इसको अपने अकॉर्डिंग आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, मतलब चेंज इन द सेंस की <laughs> सेंस यही रहनी चाहिए। You can transfer left और राइट साइड एनी एक्स और वाई, जैसे दिया ना आपको three x minus y equal to zero, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो sir y equal to three x. इतना चेंज आप कर सकते हो और आपको करना भी पड़ेगा रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिविटी देखने के लिए। ओके, अब देखिए हम इस क्वेश्चन को करेंगे, ध्यान से समझना क्योंकि सभी क्वेश्चन सिमिलर हैं, अगर ये आ गया तो सारे समझ में आ जाएंगे। मेरे बच्चे सबसे पहले मैं इसको रिफ्लेक्सिव के लिए सोचता हूँ, देखता हूँ, कोशिश करता हूँ क्या ये रिफ्लेक्सिव है, मैं इसको चेक करता हूँ। तो रिफ्लेक्सिव का मैंने अभी भी क्या आपको डेफिनेशन बताया कि जो इसका फर्स्ट कंपोनेंट है वही सेकंड कंपोनेंट होना चाहिए और वो सारे पेयर रिलेशन में होने चाहिए। अब जो भी आपका रिलेशन होता है वो किसी सेट पे डिफाइंड होता है, ये रहा वो सेट, यानी मैं ऐसे बोल रहा हूँ रिफ्लेक्सिव के लिए, इसको अगर रिफ्लेक्सिव होना है तो one one two two three three four four five five up to fourteen fourteen, ये सारे पेयर इस तरह के पेयर रिलेशन में होने चाहिए। पहले हम ऐसे डिस्कशन करते हैं, क्या वन वन रिलेशन में आएगा, क्या वन वन रिलेशन में आएगा, सोचो ऐसा। तो आप ऐसे सोचोगे सर वन वन रिलेशन में आएगा, सोचूं कैसे, कैसे पता चलेगा मुझे? अरे भाई मैंने आपको क्या बोला कि जो फर्स्ट कंपोनेंट एक्स है, जो सेकंड कंपोनेंट वाई है, ये आपस में रिलेट कर रहे होते हैं किसी तरह से, वो गिवन होता है हमेशा। तो ये ना three x minus y equal to zero, तो y equal to three x. अब y equal to three x से वन वन बनाने की कोशिश करो, फिर टू टू, फिर थ्री थ्री, अगर बन रहे हैं तो ठीक है, चेक कर लेंगे। तो देखें पहले वन वन के लिए मेरे बच्चे वन वन यानी फर्स्ट कंपोनेंट भी वन, सेकंड कंपोनेंट भी वन, तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है y equal to three x, यानी मैंने सेकंड कंपोनेंट की वैल्यू निकाल ली हुई है। आप भी हमेशा ऐसे ही करो, इस तरह के इक्वेशन फॉर्म में अगर कोई रिलेशन दे रखा है तो आप उसका सेकंड कंपोनेंट फाइंड कर लिया करो, जैसे मैंने y फाइंड कर लिया, right, in terms of first component. तो y equal to three x, तो भाई इस x की जगह मैं वन पुट करूंगा। अब वन कौन है, वन इसलिए पुट कर रहा हूं क्योंकि जो मेरे को सेट दिया होता है उसका फर्स्ट एलिमेंट वन है। मैं टू भी ले सकता हूँ, मैं थ्री भी ले सकता हूँ, मैं वन से शुरुआत कर रहा हूँ। तो मैंने इसमें वन डाला, तो जैसे मैंने x की जगह वन डाला, यानी फर्स्ट कंपोनेंट मेरा जब वन है उस टाइम पे मेरे पास y की क्या वैल्यू निकलेगी, three into one is three, तो मेरे पास जो y है वो थ्री आएगा।
इसका मतलब जो y है वो किसके साथ, वन जो है वो किसके साथ रिलेट हो रहा है, थ्री के साथ। वन की जो इमेज है वो थ्री है। क्या वन की इमेज वन हो सकती है? ये सोचो आप, कभी भी नहीं हो सकती, क्योंकि सिंपल है यार, y equal to three x दिया हुआ है तो x आपने वन ही लेना है, फर्स्ट कंपोनेंट मैं वन ले रहा हूं तो मेरा y भी वन आना चाहिए, जो कि कभी नहीं आएगा क्योंकि जो y है वो थ्री एक्स है, उसका थ्री टाइम है। तो अगर मैं कल को x to लेता हूं, यानी जो मेरा फर्स्ट कंपोनेंट अगर मैं उसको टू लेता हूं तो मेरा सेकंड कंपोनेंट क्या निकलेगा, टू थ्री से सिक्स, तो टू के साथ टू नहीं आ रहा। तो ऐसा आप किसी भी एलिमेंट के साथ करके देख सकते हैं जिसपे ये रिलेशन डिफाइंड है, जिस सेट पे ये रिलेशन डिफाइंड हुआ है। तो one two three up to fourteen आप कोई भी रख लो, थर्टीन रख ले देख लो, थर्टीन थ्री होता है थर्टी नाइन, अब जो थर्टी नाइन आ रहा आउटपुट वो तो सेट में ही नहीं है। तो इसलिए one one two two three three इस तरह के पेयर्स जो रिफ्लेक्सिव की डेफिनेशन को फॉलो करते हैं वो इस रिलेशन में नहीं आएंगे। वो नहीं आएंगे तो वन वन कहां से आएगा? तो one one does not belong to relation. Direct आप ये लिखें और उसके बाद बता दें it is not, it is not reflexive. भैया इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है, सिर्फ डेफिनेशंस को पकड़ना है और first component and second component के बीच में रिलेशन क्या है बस उसको समझना है। टाइम मैंने लगाया है, टाइम मैं लगाऊंगा क्योंकि इस एक्सरसाइज में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी को हम सिमेट्री के लिए चेक करते हैं। मेरे बच्चे सिमेट्रिक रिलेशन में क्या होता है बताइए। सिमेट्रिक रिलेशन में एक पेयर ऑलरेडी वहां है, एटलीस्ट वन पेयर तो है, यानी ए बी वहां है, तो आप बी ए को देख रहे होते। तो पहले मैं एक ऐसा पेयर बनाता हूं जो इस रिलेशन में है, फिर उसका रिवर्स मैं ढूंढने की कोशिश करता हूं। देखो y किसके इक्वल है, थ्री एक्स के इक्वल, तो मैंने x डाला वन तो मेरा y आया थ्री, तो यानी ये वाला पेयर वन कॉमा थ्री, इसको डिस्कस कर चुके हैं तो यही ले लेते हैं। तो वन कॉमा थ्री रिलेशन में है, ठीक है सर, वन थ्री तो रिलेशन में है। अब इसका रिवर्स क्या होता है, वन थ्री का रिवर्स क्या होता है, थ्री वन। अब मुझे ये सोचना है कि थ्री वन क्या रिलेशन में आएगा। मेरे बच्चे, मेरे बच्चे हमें दिया गया है y is equal to three x, तो मैं किसके बारे में सोच रहा हूं, मैं थ्री वन के बारे में सोच रहा हूं। ध्यान से समझना, थ्री वन यानी मेरा जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो कौन है, थ्री, यानी इनपुट थ्री है तो आउटपुट वन आना चाहिए। थ्री वन का तो यही मतलब है ना कि इनपुट थ्री देने से मेरे को आउटपुट वन मिलना चाहिए अकॉर्डिंग टू दिस रिलेशन. क्या ऐसा हो पाएगा? करके देखते हैं। आपके पास y कितना है, थ्री एक्स, इसमें फर्स्ट कंपोनेंट है मेरा थ्री, तो मैंने इसमें डाला थ्री, थ्री से कितना आ रहा है, वो तो नाइन आ रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अरे कभी भी ऐसा नहीं हो पाएगा कि आप थ्री पुट करेंगे और आपको आउटपुट वन मिले, यानी थ्री वन पेयर एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा। तो here in this given relation one three belongs to relation, but जो थ्री वन है वो रिलेशन में नहीं आएगा। अरे भाई इसकी कोई कैलकुलेशन नहीं है कि थ्री वन नहीं आएगा तो कैसे दिखाया। अरे भाई y equal to three x है, बस खुद से सोच के लिखना पड़ेगा आपको।
तो one three belongs to relation but three one does not belong to relation, it is not symmetric relation. <laughs> आता है समझ? काफ़ी सिंपल है, काफ़ी सिंपल है। चलिए देखिए, अब इसी को हम ट्रांजिटिव के लिए चेक करते हैं। हमारा रिलेशन क्या चल रहा है, y is equal to three x. अब ट्रांजिटिव में क्या होता है, दो ऐसे पेयर जिसके अंदर ट्रांजिशन हो रही है पहले वो बना लो, यानी ए टू बी और बी टू सी वाले पेयर बना लो, ए बी और बी सी पेयर बना लो, पहले बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें हम कुछ पुट कर देते हैं, लेट टू, टू पुट किया मैंने, एक्स की जगह टू पुट किया, एक्स की जगह टू पुट किया तो मेरा वाई आया सिक्स, तो ये वाला पेयर रिलेशन में है। अब यहाँ पर मैं सिक्स पुट करूँगा तो सिक्स थ्री ज़ा मेरा एटीन हो जाएगा। तो क्या मैं एटीन ले सकता हूँ, क्या मैं एटीन ले सकता हूँ? नो, ये वाला पेयर रिलेशन में नहीं आएगा। तो ये वाली जो एग्जाम्पल मैं बना रहा हूँ ये गलत है। आपको पहले वो एग्जाम्पल तैयार करनी है जिससे इस तरह के दो पेयर रिलेशन में होने चाहिए, फिर तीसरा ढूंढेंगे। तो मैंने टू लिया था, हम ऐसा करते हैं वन लेते हैं। तो मैंने पहले वन लिया, पहले भी वन लिया, तो वन से मेरा थ्री आया, तो वन थ्री रिलेशन में आ रहा है। फिर मेरे को थ्री लेना है, ट्रांजेक्शन दिखानी है ना, तो फिर मेरे को थ्री लेना है, तो मैंने इसमें थ्री पुट किया तो थ्री थ्री सा कितना हो गया नाइन, तो nine, that belongs to relation. यानी जिन पेयर्स के अंदर ट्रांजेक्शन हो रही है वैसे पेयर्स रिलेशन में हैं, वन थ्री थ्री नाइन रिलेशन में है, इस रिलेशन से हमने ये कंफर्म कर लिया। अब मेरा जो थर्ड पेयर है जो मेरे को चेक करना है, जिससे, जिसने मेरे को ट्रांजिटिविटी बतानी है कि हो रही है कि नहीं हो रही है, वो पेयर है मेरा वन नाइन। अब मेरे को सिर्फ ये बताओ ये वन नाइन रिलेशन में होगा तो आप कैसे बताओगे? आप ऐसे बताओगे ये जो वन है ये फर्स्ट कंपोनेंट है, वो आप इस रिलेशन में पुट करो ना, इस इक्वेशन में पुट करो, यानी एक्स की जगह वन डालो, एक्स की जगह वन डालो, देखो वन डाला तो वन डालने से कितना आ रहा है थ्री, वो तो पहले से ही पता था कि वन से हमें थ्री मिलता है तो नाइन तो मिलता ही नहीं, वन से तो थ्री मिलता है। तो इसका मतलब जो वन नाइन पेयर है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता इस रिलेशन के अंदर, y equal to three x में एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा डज not. इसका मतलब टू पेयर्स जिनके अंदर ट्रांजेक्शन हो रही है वो तो रिलेशन में है, लेकिन जो थर्ड पेयर एसी चाहिए होता है, लाइक यहाँ पे वन नाइन बना, वो रिलेशन में नहीं आया, it is not transitive, it is not transitive relation. बस ऐसे चेक करना है, आता समझ। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसका जो फर्स्ट पार्ट है ये रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है और ये सिमेट्रिक भी नहीं है। ओके, इसी क्वेश्चन को एमसीक्यू फॉर्म में बनाया जा सकता है बड़े आराम से। आपको कुछ नहीं, ऊपर सिर्फ, अ, ये रिलेशन दिए, दे दिया जाएगा किसी सेट पे डिफाइन करके और नीचे ऑप्शन डाल दिए जाएंगे चार, बताइए ये कौन सा रिलेशन है। तो आपको ऐसे ही चेक करना है और फटाक से अपना राइट आंसर टिक करना है। ओके, चलिए सेकंड पार्ट को देखो। अब आपको बड़े आराम से चीज़ें समझ में आएंगी अगर आपने फर्स्ट वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ लिया। मेरे बच्चे यहाँ पे हमें नेचुरल नंबर पे कोई रिलेशन डिफाइन कर दिया गया, natural number one two so on, ठीक है। नेचुरल नंबर पे कोई रिलेशन डिफाइन कर दिया गया जिसके अंदर पेयर्स हैं, पेयर्स ही होते हैं, और ये है वो कंडीशन। तो मैंने बोला सेकंड कंपोनेंट को फाइंड किया करो, तो इसने ऑलरेडी सेकंड कंपोनेंट हमें बना के दे दिया, और कंडीशन भी है साथ में x should be less than four, यानी जो आपने नेचुरल नंबर लेने हैं, यानी जो आपने फर्स्ट कंपोनेंट लेना है वो लेस देन फोर होना चाहिए, यानी वन हो सकता है, टू हो सकता है और थ्री हो सकता है। इस पूरी सेट बिल्डर फॉर्म को मैं रोस्टर फॉर्म में भी लिख सकता हूँ, उससे ची-, चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। देखो ये जो हमें रिलेशन दिया हुआ है ऑन सेट नेचुरल नंबर, इसको मैं मतलब इसके सभी पेयर्स लिख लेता हूँ। जैसे मैंने x लिया वन, तो या, यहाँ डालो वन, तो वन प्लस फाइव सर सिक्स हो गया। फिर डालो two sir two plus five sir seven आ गया। फिर डालो इसमें three sir three plus five eight हो गया। फोर नहीं आप ले सकते क्योंकि x लेना है लेस देन फोर। तो these are the only three pairs in this relation, ठीक है। अब बात करो क्या ये रिफ्लेक्सिव है, क्या ये रिफ्लेक्सिव है? सामने दिख रहा है यार रिफ्लेक्सिव नहीं है, क्योंकि रिफ्लेक्सिव के लिए हर एक नेचुरल नंबर अपनी ही इमेज बना रहा होना चाहिए, यानी ए ए पेयर इसके अंदर नहीं आ रहा है, ठीक है, ये पेयर नहीं आ रहा है। तो पहला हो गया रिफ्लेक्सिव, ये नहीं है। अब मैं पूरा लिख नहीं रहा हूं, आप समझ गए, ठीक है। सेकंड आ गया, समझ गए ना? <laughs> समझ गए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, यस सर समझ आ रहा है। तो यहाँ पे one one two two three three pairs नहीं बन पाएंगे, और मैंने कंप्लीट रिलेशन दिखा भी दिया रोस्टर फॉर्म में, ठीक है। सेकंड हो गया सिमेट्री। सिमेट्री वन सिक्स है तो क्या सिक्स वन है? देखो वन सिक्स है, क्या सिक्स वन है? नहीं है ना। <laughs> सिमेट्री भी खत्म हो गई। क्या कैलकुलेशन करूँ, कैलकुलेशन है ही नहीं इसके अंदर। थर्ड ट्रांजिटिव। अब ट्रांजिटिव के लिए क्या बताया कि पहले दो पेयर जिनके अंदर ट्रांजिशन हो रही है पहले वो ज़रूर होने चाहिए। अगर वो है ही नहीं, ऐसे पेयर है ही नहीं जिनके अंदर ट्रांजिशन हो रही है, तो तब भी आप इसको ट्रांजिटिव बोल दो। ट्रांजिटिव कब नहीं बोलना है, वो एक ही कंडीशन है कि ट्रांजिशन हो रही है, A to B, B to C हो रहा है, ए सी पेयर नहीं बनता है, तब आप वो ट्रांजिटिव नहीं होगा, अदरवाइज वो ऑलवेज ट्रांजिटिव है। देखिए यहाँ पर कनेक्टेड पेयर, अच्छा ट्रांजिटिविटी में जो कन्फ्यूजन है मैं बता भी देता हूँ कि कैसे चेक करना होता है जल्दी से। ये जो आपके पास पेयर्स होते हैं ना किसी भी रिलेशन के अंदर, उनको ऐसे वर्टिकली लिखा करो, जैसे वन सिक्स लिखा, फिर मैंने टू सेवन लिखा, फिर मैंने थ्री एट लिखा, ठीक है। अब दूसरा पेयर इसका जो साथी जिसमें ट्रांजिशन हो रही है उसको देखूंगा मैं, यह वन सिक्स यानी सिक्स पे एंड हो रहा है। अब देखो इसमें कोई पेयर है जो सिक्स से स्टार्ट हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो इसको कुछ भी चेक नहीं करना, ठीक है। टू सेवन, सेवन से कोई स्टार्ट हो रहा है, नो। थ्री एट, एट से एंड हो रहा है, एट से कोई स्टार्ट हो रहा है, नो। यानी यहाँ पर वो वाले दो पेयर से है ही नहीं है जिसके अंदर ट्रांजिशन हो रही होती है।
तो इसको क्या बोलोगे आप, ट्रांजिटिव कि नॉट ट्रांजिटिव? ट्रांजिशन नहीं है, ये transitive relation है। क्या है? Transitive relation, it is transitive relation. तो अगर ट्रांजिशन वाले मिल जाते, ए बी बी सी मिल जाता और ए सी नहीं होता, फिर आप इसको बोलते it is not a transitive. अभी ये ट्रांजिटिव है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, पूरा मैंने आपको इसको सेट में रोस्टर फॉर्म में लिख के बता दिया। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए next third part, very interesting, very interesting. यहाँ पर भी सेट एक फाइनाइट है, one two three four five six, six इसमें नंबर आ गए, नेचुरल नंबर। कंडीशन देखो क्या है, y is divisible by x। y कौन है? सेकंड कंपोनेंट। देखो ये पेयर लिया हुआ इसने, y कौन है हमारा? सेकंड कंपोनेंट। जो हमारा सेकंड कंपोनेंट है वो फर्स्ट कंपोनेंट से डिवाइड हो रहा है, कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। चाहे तो आप पेयर्स बना सकते हैं, सभी पेयर्स बना सकते हैं, बट उतना हमने टाइम क्यों वेस्ट करना है। हमें सारी डेफिनेशंस आती हैं रिफ्लेक्सिव की, सिमेट्रिक की, ट्रांजिटिव की। मेरे बच्चे अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करता हूँ मेरे बच्चे उसमें होता है ए ए, ठीक है। अब आप ये सोचो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या ए ए वाले रिलेशन में आएंगे और एलिमेंट्स आप सिर्फ यही ले सकते हैं one two three four five six. मतलब क्या वन वन आएगा, क्या टू टू आएगा, three three four four five five six six possible है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग? सर बिल्कुल पॉसिबल है। क्यों? अगर आप यहाँ पे टू टू रखते हो तो ये इस कंडीशन को फॉलो कर जाएगा, y is divisible by x। क्यों? आपने पेयर लिया टू टू, तो सेकंड कंपोनेंट कौन है? टू, और फर्स्ट कंपोनेंट भी टू, तो क्या टू टू से पूरा डिवाइड हो जाता है? सेकंड कंपोनेंट क्या फर्स्ट कंपोनेंट से पूरा डिवाइड हो रहा है? बिल्कुल सर, टू तो टू को डिवाइड करता है, वन वन को डिवाइड करता है, और फोर फोर को डिवाइड करता है, थ्री थ्री को डिवाइड करता है, तो सेकंड कंपोनेंट ही डिविजिबल बाय फर्स्ट कंपोनेंट हो रहा है। यानी इस तरह के ए ए वाले पेयर सारे रिलेशन में आ जाएंगे, हो सकते हैं। आधे समझ? तो ये रिफ्लेक्सिव है, this is reflexive relation, बस ऐसे ही है। सेकंड, सिमिट्री। सिमिट्री में आपको पहले एक ऐसा पेयर लेना है जो इस कंडीशन को फॉलो कर रहा हो, y is divisible by x। तो ऐसा पेयर हम पहले खुद से एग्जाम्पल सेट कर लेते हैं। मैंने ऐसे लिखा two comma four that belongs to relation. बताओ ये टू कॉमा फोर रिलेशन में होगा? बिल्कुल होगा। क्यों? जो सेकंड कंपोनेंट है वो फोर है, तो four is divisible by first component, right, तो रिलेशन में आ रहा है। अब इसका रिवर्स मैं देखूंगा, इसका रिवर्स, तो मैंने जब रिवर्स देखा वो तो फोर टू होता है, ठीक है सर फोर टू होता है, तो क्या फोर टू रिलेशन में आएगा? रिलेशन में आएगा का क्या मतलब हो गया कि जो सेकंड कंपोनेंट टू है क्या वो फोर से पूरा पूरा डिवाइड होता है? क्या टू फोर से कंप्लीटली डिवाइड होता है? नहीं होता भाई।
तो इसलिए जो फोर टू है वो वाला पेयर रिलेशन में नहीं आएगा। सिमेट्री हो गई गड़बड़, <laughs> टू फोर रिलेशन में है लेकिन फोर टू रिलेशन में नहीं, तो ये भी सिमेट्रिक नहीं है, रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक नहीं। थर्ड इज ट्रांजिटिव। आप सोचें ट्रांजिटिव के बारे में, ऐसे इन जनरल सोचो, ए बी है और बी सी है, ठीक है, ये दोनों रिलेशन में है, क्या ए सी होगा? यानी मैं अगर आपको ऐसे पूछूं सर बी ए को पूरा डिवाइड कर रहा है, सर सी बी को कंप्लीटली डिवाइड कर रहा है, क्या सर ये ए सी जब आएगा तो सी क्या ए को पूरा डिवाइड करेगा? सर समझ नहीं आ रहा इन जनरल, तो <laughs> एग्जाम्पल बनाओ। एग्जाम्पल आपने वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स में से कोई नंबर लेने, ऐसे एग्जाम्पल्स बनानी। देखो एग्जाम्पल बनाते हैं। हमने पहले लिया कोई पेयर लाइक टू फोर, टू फोर लेते हैं। अब इसके साथ जो रखना है ना, फोर से स्टार्ट होना चाहिए, वो जो सेकंड कंपोनेंट है वो फोर से डिवाइड होना चाहिए, तो मैं फोर ही रख रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट पेयर है मेरा टू फोर, तो इसमें सेकंड कंपोनेंट है फोर, फोर टू से डिवाइड हो रहा है, ओके, फोर फोर ये तो है, ये दोनों रिलेशन में है। इससे जो नया मेरे पास पेयर बनेगा ए सी जिसे बोलते हो आप, तो वो है टू फोर। अब बताइए टू फोर रिलेशन में आ रहा है? यस सर रिलेशन में आ रहा है। लेकिन यहीं पर लॉक मत करो, इसमें कुछ एग्जाम्पल्स और भी सोचा करो, सोचते हैं और सोचते हैं। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। हम ऐसा करते हैं कि वन रखते हैं, यहाँ पर भी वन रखते हैं, ठीक है, वन वन को डिवाइड कर रहा है, ओके, यहाँ वन रखते हैं और यहाँ पे हम थ्री रख लेते हैं, लेट अस सपोज। तो ये दोनों रिलेशन में आ रहे हैं क्योंकि वन वन को डिवाइड करता है तो थ्री भी वन से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। सेकंड कंपोनेंट मतलब डिविजिबल हो रहा है फर्स्ट कंपोनेंट से। यहाँ से जो तीसरा पेयर बनेगा वो वन थ्री बनेगा। अब बताइए क्या वन थ्री रिलेशन में आएगा? बिल्कुल आएगा, थ्री जो है वन से डिवाइड हो जाता है। तो आप कितनी भी एग्जाम्पल इस पे बना लो, इन जनरल भी आप देखें कि अगर ए बी को डिवाइड कर रहा है, जब ऐसा सोचो बी अगर ए को डिवाइड कर रहा है, ठीक है, ये जो बी है, ऐसा सोचो ए अगर बी को डिवाइड कर रहा है, क्योंकि B is divisible by A, B is divisible by A, ये रिलेशन दे रखा है ना हमें, तो ए अगर बी को डिवाइड कर रहा है, फिर बी जो है वो सी को डिवाइड कर रहा है, तो इट इज़ ऑब्वियस यार जो ए है वो सी को डिवाइड करेगा, तो इसका मतलब जो ए सी है वो हमारा रिलेशन में आ जाएगा, दैट्स ऑल। तो ये हमारी नॉलेज भी है थोड़ी सी, यहाँ पर जो डिविजिबिलिटी वाला, अ, केस आ गया हमारे पास, खुद से सोच कर भी हम इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो दिस रिलेशन इज ट्रांजिटिव, तो ये ट्रांजिटिव है। आते समझ? एग्जाम्पल्स आप और भी बना सकते हो डिफरेंट नंबर्स लेके, बट नंबर उसी सेट के लेने होते हैं जिस सेट पे रिलेशन डिफाइंड हुआ होता है। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स के अलावा आप नंबर नहीं ले सकते। ओके डियर, तो ये था थर्ड पार्ट, वेरी इंटरेस्टिंग।
Now the fourth part, अब देखो इसमें क्या है, x minus y is an integer, ये रिलेशन दिया हुआ कि जब भी आप फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट को माइनस करोगे, यानी फर्स्ट कंपोनेंट में से सेकंड कंपोनेंट माइनस करोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, कोई इंटीजर। तो क्या रिफ्लेक्सिव में ऐसा होगा? अगर मैं इसको रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करूं और सेट जेड पे ये डिफाइंड है, यानी अगर मैं आपको पूछूं क्या ए ए रिलेशन में होगा, ए ए, तो ए ए रिलेशन में होगा का क्या मतलब हो गया कि आपको इसका फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट करना है माइनस, यानी ए माइनस ए करना है तो कितना आया, जीरो। क्या जीरो कोई इंटीजर है? क्या जीरो कोई इंटीजर है? बिल्कुल जीरो इंटीजर होता है। तो इसका मतलब ए ए वाले सभी पेयर रिलेशन में आ जाएंगे, one one two two three three minus one minus one zero zero सारे रिलेशन में आ जाएंगे। तो इसलिए ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन है। दूसरा आ गया सिमेट्रिक। अब सिमेट्री में आप मेरे को बताओ, आप दो नंबर को माइनस कर रहे हो, रिजल्ट आ रहा है इंटीजर। अगर आप उनको इंटरचेंज करके माइनस करोगे क्या इंटीजर आंसर नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा, साइन उसका चेंज हो जाएगा लेकिन होगा तो वो इंटीजर ही। तो भाई ये भी क्या है, सिमेट्रिक, ए बी रिलेशन में है और साथ में बी ए बी रिलेशन में आएगा। अब इसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, it is understood यार, दो को माइनस करके इंटीजर आ रहा है, रिवर्स करने से भी वो इंटीजर आएगा ही। थर्ड is transitive. Transitive भी ये होगा क्योंकि अगर ए बी रिलेशन में आ रहा है और बी सी बी रिलेशन में आ रहा है, ए बी रिलेशन में आ रहा है, क्या क्या मतलब है कि ए माइनस बी इंटीजर होता है और बी माइनस सी भी इंटीजर है, तो जो ए माइनस सी होगा वो भी इंटीजर ही आएगा भाई साहब, क्योंकि सारे इंटीजर्स ही लिए हुए हैं आपने। तो कभी भी दो इंटीजर को माइनस करोगे तो इंटीजर ही आंसर आता है, उसका फ्रैक्शन नहीं बन जाता है, डेसिमल में नहीं चला जाता है, वो हमेशा इंटीजर ही आंसर आता रहता है। तो ये ट्रांजिटिव भी होगा। तो ये वाला रिलेशन रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है। तो सो ये इक्विवेलेंस रिलेशन हो गया, पूछा नहीं है बट हमने देख लिया। अब देखो ये फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ पार्ट है फर्स्ट क्वेश्चन का, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग आगे इसके कुछ पार्ट है। इसमें देखो जो रिलेशन है वो सेट ए पे डिफाइन किया है और सेट ए किसका बनाया हुआ है, human beings in a town at a particular time, यानी बहुत सारे लोग एक कस्बे में, एक टाउन में हैं एक ही समय पर, माने एक गांव है मानो एक ही समय की बात हो रही है, तो वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, देखो क्या कर रहे हैं। पहला रिलेशन दी है, अब इसको ध्यान से समझना। पहला रिलेशन है कि X and Y work at the same place, ये रिलेशन दे दिया। अब इसको रिफ्लेक्सिव के लिए सोचना हो, यार एक कोई बंदा है जिसका नाम है राम और दूसरा वो बंदा है वो खुद ही है, तो क्या राम और वो खुद राम एक ही जगह पे काम करेंगे? <laughs> बिल्कुल ऐसा थोड़े होगा कि राम अभी यहाँ काम कर रहा है तो उसी समय वो कहीं और भी काम कर रहा होगा। तो भाई आर आर इस तरह के जो सभी पेयर हैं वो रिलेशन में आ जाएंगे, यानी जो ए ए वाले हैं वो सभी रिलेशन में आ जाएंगे, क्योंकि पहला बंदा भी वही है, दूसरा बंदा भी वही है, और वो कंडीशन है कि वो सेम प्लेस पे काम कर रहे हैं उस समय, तो बिल्कुल यार सेम प्लेस पे काम करते हैं, ऐसा थोड़े बोलेंगे नहीं नहीं वो अलग-अलग जगह पे काम कर रहा है, एक ही बंदा एक समय पर वो एक ही जगह काम करता है, तो ए ए बिलोंग्स कर जाएगा। सिमिट्री, राम और श्याम रिलेशन में आ रहे हैं, इसका मतलब हो गया कि राम श्याम एक जगह काम कर रहे हैं। तो अगर मैं इसको रिवर्स कर दूं श्याम राम, तो क्या वो एक ही जगह काम कर रहे हैं? अरे बिल्कुल <laughs> एक ही जगह काम कर रहे हैं, सिमेट्री भी है और ये ट्रांजिटिव भी है। अगर राम श्याम एक जगह काम कर रहे हैं और श्याम और रवि एक जगह काम कर रहे हैं, तो राम श्याम, राम और रवि जो बनेंगे वो भी एक जगह काम करेंगे। यानी ए और बी दो बंदे हैं, वो एक जगह काम कर रहे हैं, फिर बी और सी दो बंदे हैं, वो भी एक जगह काम कर रहे हैं, तो ए और सी उसी जगह काम कर रहे हैं, बिल्कुल इट इज़ ऑब्वियस। तो ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है। समझना है बस, या डेफिनेशन आनी चाहिए। X and Y live in the same locality, ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी आपका इक्विवेलेंस रिलेशन आएगा, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव। इसको आप खुद कर ले बच्चे, बहुत सिंपल है ये। नाउ द सी पार्ट, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अब देखो सी पार्ट में क्या है, अच्छा सी पार्ट तो इंटरेस्टिंग है, बहुत सिंपल भी है, बट डी पार्ट में आपको बहुत मजा आएगा। <laughs> डी पार्ट ध्यान से देखना। सी पार्ट में देखो कह रहा है कि X is exactly seven centimetre taller than Y, ये रिलेशन आ गया दो कंपोनेंट्स के बीच में। अब देखो यहाँ पर अगर मैं इसके रिफ्लेक्सिव की बात करता हूँ, सी पार्ट में अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करता हूँ तो मेरा जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो ए है और सेकंड कंपोनेंट भी मेरा ए है, यानी ये कोई भी इसका कुछ नाम रख लेते हैं राम, और दूसरा भी राम है। अब बताओ राम अपने आप से <laughs> सेवन सेंटीमीटर टॉल होगा? <laughs> नहीं होगा ना, दोनों की हाइट सेम होगी। तो ये वाला जो रिलेशन दे रखा है कि first component is seven centimetre tall, तो ये नहीं फॉलो होगा ना इसमें राम राम में, तो वही ऐसे वाले पेयर रिलेशन में नहीं आएंगे, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। इसी में अगर मैं दूसरा सिमिट्री की बात करूं, सिमिट्री में क्या है कि आपने बोला सर जी राम जो है वो श्याम से सेवन सेंटीमीटर टॉलर है, ठीक है, मान लिया सेवन सेंटीमीटर टॉलर। अब सिमिट्री में इसका रिवर्स भी फॉलो होना चाहिए कि जो श्याम है वो राम से सेवन सेंटीमीटर टॉलर होना चाहिए, उस रिलेशन को फॉलो करना चाहिए <laughs> जो कि नहीं होगा ना, श्याम छोटा है ना भाई, कैसे हो जाएगा सेवन सेंटीमीटर टॉल। तो ये सिमेट्रिक भी नहीं, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। दैट यू कैन अंडरस्टैंड कि अगर राम श्याम से सेवन सेंटीमीटर टॉल है और जो श्याम है वो रवि से सेवन सेंटीमीटर टॉल है, ठीक है, दोनों आगे रिलेशन में, तो जो राम और रवि का रिलेशन बनेगा वो क्या बनेगा? क्या राम रवि से सेवन सेंटीमीटर टॉल होगा? नहीं होगा ना भाई। दैट यू कैन अंडरस्टैंड. कितना टॉल होगा? <laughs> फोर्टीन सेंटीमीटर नहीं होगा। तो मेरे बच्चे ये वाला रिलेशन रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है। I hope this is clear. अब देखो एक मज़ेदार क्वेश्चन करते हैं, डी पार्ट, ठीक है, डी पार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग है। X is wife of Y, reflexive देखो, फर्स्ट कंपोनेंट एक्स, दूसरा कंपोनेंट भी एक्स, अब इसका भी कुछ नाम रख लेते हैं, मानो, अ, इसका नाम रखते हैं गीता, दूसरे का नाम भी रखेंगे गीता, क्योंकि रिफ्लेक्सिव चेक कर रहे हैं, दोनों कंपोनेंट सेम होने चाहिए। तो Geeta Geeta <laughs> belongs to relation, यानी हम ये बोल रहे हैं जो गीता है वो गीता की ही वाइफ है। <laughs> ऐसा होता है कभी? नहीं होता है। तो यहाँ क्या डालना पड़ेगा, डज not. तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं सिमिट्री की। सिमिट्री में क्या है कि हमने बोला A B belongs to relation, ये हमने लेट कर लिया, मतलब जो ए है वो बी की वाइफ है, ठीक है। तो बी ए क्या बिलोंग्स करेगा रिलेशन में? अगर ए बी की वाइफ है तो बी ए का क्या है? अरे भाई हस्बैंड है ना वो। <laughs> तो अगर मैं बोलूँ B is wife of A, वो गलत हो जाएगा। तो ऐसे पेयर रिलेशन में नहीं आएंगे, तो it is not symmetric. Transitive बहुत इंटरेस्टिंग है, ट्रांजिटिव समझो ध्यान से। ट्रांजिटिव में क्या हो रहा है, A B belongs to relation, ठीक है। फिर इसके साथ दूसरा भी लेना पड़ेगा, B C belongs to relation. अब मेरे को बताओ, ये दूसरा वाला जो पेयर बना रहा हूं मैं, जिसको मैं बोल रहा हूं बिलोंग्स, इज इट पॉसिबल? क्या ट्रांजिशन दिखा सकता हूं इसमें मैं? कहने का मतलब मैं ऐसे बोल रहा हूं, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं Geeta is wife of Shyam, ठीक है, Geeta is wife of Shyam, और आगे मैं एक पेयर बना रहा हूं <laughs> श्याम इज वाइफ ऑफ किसी का रख लेते हैं। तो श्याम क्या रवि की वाइफ बनेगी? <laughs> नहीं बनेगी भाई, श्याम मेल है ना, तो वाइफ कैसे बनेगी? तो ये पेयर एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा, यानी ट्रांजिशन हमें यहाँ पे नहीं दिख रही है होती हुई। यानी जो पेयर होते हैं ना ए बी, तो दूसरा होता है बी सी, फिर हम ए सी को ढूंढते हैं, ए बी तो चलो है लेकिन बी सी नहीं हो पाया यहाँ पर। तो उस केस में आप इस रिलेशन को क्या बोलते थे? तब भी हम इसको ट्रांजिटिव ही बोलते हैं। ट्रांजिशन वाले पेयर अगर आपको गिवन नहीं है, वो पेयर नहीं दिख रहे आपको, तो that relation is also transitive relation my dear students. Definition पे फोकस करें, जो मैंने आपको पढ़ा रखी है उसमें चीज़ मैंने एक्सप्लेन भी कर रखी है, ठीक है, विद एग्जाम्पल। तो यहाँ पर ये जो डी पार्ट है रिफ्लेक्सिव नहीं है, ट्रांजिटिव नहीं है, सॉरी सिमेट्रिक नहीं है, बट ट्रांजिटिव है ये, क्योंकि ट्रांजिशन वाले पेयर ही नहीं बन पाए हैं। <laughs> ओके, चलिए अब जो ई पार्ट है ये बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत सिंपल है। इंटरेस्टिंग क्या होगा, ये X is a father of Y, तो एक्स एक्स तो इसमें बिलोंग करेगा नहीं, कोई अपना ही बाप तो नहीं होता ना। <laughs> फिर दूसरा, अगर एक्स वाई का X is father of Y, तो Y is not a father of X ना, रिवर्स भी नहीं आ रहा, सिमेट्री भी नहीं है। ट्रांजिटिव में क्या होगा, X is father of Y, और Y is a father of Z, तो एक्स जेड का कोई फादर थोड़े ना हो जाएगा, वो तो ग्रैंड फादर बन जाएगा। <laughs> तो यहाँ पर जो ई पार्ट है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव तीनों नहीं है। ओके, तो बच्चे ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी इंटरेस्टिंग। अगर आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन के सभी पार्ट समझ में आ गए हैं तो आगे जितने भी क्वेश्चंस हैं ना उनको ऐसे चुटकी बजाओगे होते चले जाएंगे, बस देखते जाओ आप। क्वेश्चन नंबर टू, जो हमारा जो रिलेशन है वो किसी सेट पे डिफाइन किया है, तो सेट है हमारा रियल नंबर, सारे रियल नंबर पे कोई रिलेशन दे दिया। क्या रिलेशन है? ये रिलेशन है। तो अभी तक समझ गए ना हमें किस पे काम करना है कि फर्स्ट कंपोनेंट और सेकंड कंपोनेंट आपस में किस तरह से रिलेट दे रखे हैं, रिलेशन क्या है उनके बीच में। अब हमारे पास रिलेशन आ गया A is less than equal to B square, इस पे हमने बात करनी है। तो मेरे बच्चे मैंने यहाँ पे लिखा वन वन, क्या ऐसा पेयर रिलेशन में आएगा? यानी मैं बोल रहा हूँ one is less than equal to one का स्क्वायर, इक्वल लगा है ना तो फॉलो करेगा, क्योंकि वन का स्क्वायर वन करेंगे तो आ जाएगा, yes sir one one belong कर जाएगा। अगर मैं दूसरी कंडीशन लेता हूँ टू टू, ठीक है इसको छोड़ो, टू टू बिलोंग्स कर रहा है तो चेक करो सर जी two is less than two का स्क्वायर। जब मैं टू लेस देन टू का स्क्वायर कर रहा हूँ तो यहाँ फोर आ रहा है, तो टू लेस देन फोर, सर ये भी ट्रू स्टेटमेंट आ रही है, तो टू तो छोटा होता है फोर से, बिल्कुल ये भी फॉलो कर गया। तो जो रियल नंबर है वो सिर्फ ये वन टू थ्री थोड़े ना होते हैं, फ्रैक्शंस भी होती हैं, डेसिमल में भी होते हैं, नेगेटिव नंबर्स भी होते हैं। अब वो नंबर लेके देखते हैं, मानो मैंने यहाँ पे लिया वन बाई टू और दूसरा भी मैंने ले लिया वन बाई टू, ठीक है, क्या ये रिलेशन में आएगा? चेक करते हैं। तो मैंने ऐसे लिखा जो रिलेशन मेरे को दे रखा है one by two less than one by two का स्क्वायर, मैंने लिखा फिर one by two less than one by four. ये जो मेरे पास बना अभी one by two less than equal to one by four, क्या ये ट्रू स्टेटमेंट है? क्या वन बाई टू छोटा होता है वन बाई फोर से, जहाँ बराबर होता है, बराबर तो होता नहीं, तो क्या वन बाई टू छोटा होता है वन बाई फोर से? नो, वन बाई टू तो बड़ा होता है। तो ये मेरे पास एक गलत स्टेटमेंट आ गई, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो रिलेशन दे रखा है one, one by two, one by two उसके रिस्पेक्ट में रिलेशन में नहीं आ रहा। बेशक ये आ रहा है, ये आ रहा है, लेकिन एक पेयर भी ऐसा मिल गया लाइक ए ए वाला कोई भी पेयर ऐसा मिल गया जो रिलेशन में नहीं आ रहा, तो रिफ्लेक्सिबिलिटी खत्म हो जाती है। तो this relation is not reflexive, क्योंकि one by two, one by two देख लिया हमने, नहीं आ रहा। ओके, इसके बाद बात करते हैं सिमेट्री की। मेरे बच्चे सिमेट्री में, सिमेट्री में आप पहले कोई पेयर लो जो इस रिलेशन को फॉलो कर रहा है। तो हम ऐसा करते हैं यार, एक वन ले लेता हूँ, एक सेवन ले लेता हूँ। क्या वन सेवन रिलेशन में आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है सर, वन सेवन रिलेशन में है, क्योंकि one is less than seven का स्क्वायर। अब इसका रिवर्स सोचते हैं, और रिवर्स कौन है? सेवन वन। अब बताओ सेवन वन क्या रिलेशन में आएगा? सेवन वन का मतलब हो गया इस रिलेशन के अकॉर्डिंग मेरे को ये देखना है सेवन is less than one का स्क्वायर, तो सेवन is less than one, ये फिर से फॉल्स स्टेटमेंट, सेवन तो बड़ा होता है, तो यानी सेवन वन रिलेशन में नहीं आएगा। It is not a symmetric relation.
अब आ गया तीसरा आपका ट्रांजिटिव रिलेशन। अब ट्रांजिटिव में दो ट्रांजिशन वाले देखो और तीसरा वाला फिर सोचो कि उसमें आएगा या नहीं आएगा। चलिए आगे देखते हैं ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव रिलेशन में, ठीक है, आपको पहले ये दो पेयर लेने होते हैं, A B B C belongs to relation, और थर्ड वाला जो ए सी है वो ढूंढना होता है। तो पहले हम इस तरह के पेयर जिसमें ट्रांजेक्शन हो रही है वो बनाते हैं। मैंने ऐसे लिखा one two, one is less than two का स्क्वायर, फिर मैं लिखा टू, कुछ और नंबर ले लेते हैं, लेट इट बी फाइव, तो टू इज लेस देन फाइव का स्क्वायर। ये दोनों पेयर्स मेरे रिलेशन में आ रहे हैं जिसके अंदर ट्रांजेक्शन हो रही है। इससे जो थर्ड पेयर मैंने देखना होता है वो है अभी यहाँ पे वन फाइव, तो क्या वन फाइव रिलेशन में आ रहा है? One five, yes sir, one five भी तो रिलेशन में आ रहा है, ये ट्रांजिटिव हो गया। <laughs> नहीं नहीं, यहाँ लॉक मत करना अभी, नो डाउट कि वन फाइव रिलेशन में आ रहा है। तो हमने डेफिनेशन में क्या सीखा है, अगर एक भी ऐसा ये कंप ये ट्रांजेक्शन वाले दो पेयर्स हमें मिल जाएं और तीसरा वाला अगर नहीं आता है तो फिर ट्रांजिटिविटी फेल हो जाएगी, बेशक बाकी सब आ रहे हों। अब यहाँ पर ये तो बिलोंग कर रहा है वन फाइव, लेकिन कुछ और एग्जाम्पल्स के बारे में हम सोचेंगे। फिर मैंने बोला नेगेटिव नंबर्स हैं, फ्रैक्शंस हैं, उनके बारे में भी सोचो। तो हम यहाँ पर कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स लेते हैं। देखो मैंने यहाँ लिया फाइव और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ three. Five three belongs to relation, बिल्कुल, क्योंकि फाइव इज लेस देन थ्री का स्क्वायर है ना, फाइव इज लेस देन थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, फाइव नाइन से छोटा होता है। फिर जो दूसरा पेयर मैं ट्रांजिशन वाला ले रहा हूँ, थ्री से स्टार्ट करना है। अब यहाँ पर थ्री के साथ हम रख लेते हैं लेट इट बी टू, तो थ्री टू क्या रिलेशन में है? बिल्कुल है, क्योंकि जो थ्री है वो छोटा होता है किससे, टू के स्क्वायर से, टू का स्क्वायर इज फोर, तो थ्री इज लेस देन फोर। तो ये दोनों पेयर जिसमें ट्रांजेक्शन हो रही है रिलेशन में आ रहे हैं। अब इससे जो थर्ड पेयर है दैट इज फाइव टू, अब मुझे फाइव टू को देखना है क्या ये रिलेशन में आएगा, तो इसके लिए जो रिलेशन दे रखा था वो क्या है, फाइव इज लेस देन टू का स्क्वायर। ये मेरे को देखना है कि ट्रू आ रहा है कि फॉल्स आ रहा है, फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैंने किया five is less than four, five is less than four, ये तो गड़बड़ हो गया, फाइव तो बड़ा होता है फोर से, तो यानी ये गलत स्टेटमेंट आ गई। तो इसका मतलब जो फाइव टू है वो रिलेशन में नहीं है। तो एक एग्जाम्पल से मत आप उसको बता दो, लॉक कर दो, वो ट्रांजिटिव हो गया। अरे सोचो, अभी मैंने फ्रैक्शंस लिए, बहुत सारी एग्जाम्पल ऐसी बनाई सकती हैं, बना सकते हैं, अभी तो मैंने सिर्फ नेचुरल नंबर से ही आपको बता दिया। स्क्वायर वाला क्वेश्चन है बहुत सिंपल, आगे क्यूब वाला आएगा, उसमें थोड़ा सा चैलेंज आता है ट्रांजिटिव में, बट आप देखेंगे उसमें। तो दिस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में क्या है, सभी हैं वो, एक भी नहीं है, रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये काफ़ी सिंपल है। B is equal to A plus B, ये हमें रिलेशन दिया हुआ है। सेकंड कंपोनेंट जो है one more than first component, ठीक है, और अपने एलिमेंट इसी में से ले सकते हो। रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव के लिए इसको चेक करना है। तो मेरे बच्चे जब मैं रिफ्लेक्सिव के लिए चेक कर रहा हूँ तो मेरे पास है पेयर ए ए, तो मैंने सोचना है क्या ए ए रिलेशन में आएगा, कैसे आएगा यार, ये दोनों तो बराबर होते हैं। यहाँ पर तो बोल रहा है सेकंड कंपोनेंट जो है वो एक बड़ा होना चाहिए, एक ज़्यादा होना चाहिए फर्स्ट कंपोनेंट से, तो ये वाले पेयर रिलेशन में नहीं आएंगे, it is not reflexive. Second हम सिमेट्री की बात करते हैं, तो सिमेट्री में आपको एक पेयर पहले लेट करना ही पड़ेगा, ए बी रिलेशन में लेना ही पड़ेगा। तो ऐसा लो कि, अ, फर्स्ट कंपोनेंट जो है छोटा होना चाहिए, ठीक है, एक छोटा होना चाहिए। तो मैंने यहाँ ले लिया टू और यहाँ ले लिया मैंने थ्री, ये बिलोंग्स कर रहा है रिलेशन को, क्योंकि बोल रहा है B is equal to A plus one, यानी बी ए प्लस वन के इक्वल आता है, यानी ऐसा भी आप इसको सोच सकते हो कि B minus A equal to one, यानी बी और ए का जो डिफरेंस है वो प्लस वन रहना चाहिए। तो यहाँ पर देखो बी मैंने थ्री लिया है, ए मैंने टू लिया है, तो थ्री माइनस टू हो रहा है ना वन, तो ये रिलेशन फॉलो होना चाहिए। ठीक है सर, टू थ्री बिलोंग कर रहा है। अब मुझे सोचना है थ्री टू के लिए, क्या थ्री टू रिलेशन में आएगा, यानी सेकंड कंपोनेंट और फर्स्ट कंपोनेंट का डिफरेंस प्लस वन आना चाहिए। तो यहाँ देखो बी माइनस ए वन, तो यहाँ हो गया टू माइनस थ्री, वो कितना होता है, वो तो माइनस वन होता है, वन नहीं आ रहा, रिवर्स फॉलो नहीं हुआ, तो ये सिमेट्रिक भी नहीं है। तीसरी बात करते हैं transitive relation की। दो इस तरह के पेयर रिलेशन में ले लो, मैंने ले लिया two three, that belongs to relation, दूसरा ट्रांजिशन वाला ले लो, यहाँ लूंगा थ्री, तो यहाँ मुझे क्या रखना पड़ेगा, एक इससे ज़्यादा, second component let it be four. Two three belongs to relation क्योंकि थ्री माइनस टू वन हो रहा है, three four also belongs to relation क्योंकि फोर माइनस थ्री वन हो रहा है, ठीक है, सेकंड कंपोनेंट एक ज़्यादा लिया हुआ है अकॉर्डिंग टू दिस रिलेशन। अब तीसरा रिलेशन, तीसरा जो पेयर है वो कौन है, टू फोर, तो क्या ये रिलेशन को फॉलो कर रहा है, सामने देख रहा है, नहीं फॉलो कर रहा है। जो सेकंड कंपोनेंट है वो एक ज़्यादा होना चाहिए, तो दो ज़्यादा हो गया, तो it is not a transitive relation, तो ये एक भी नहीं है, रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है, ठीक है। तो मेरे बच्चे क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके लिए छोड़ रहे हैं, ये बहुत सिंपल है। अगर आपको स्क्वायर वाला समझ आ गया, ये थर्ड वाला समझ आ गया, तो ये तो सिंपल है, इसमें किसी पे स्क्वायर नहीं लगा हुआ, ठीक है। प्लीज़ इसको आप कर लेना, ये बहुत सिंपल है। क्वेश्चन नंबर फाइव में बच्चों को चैलेंज आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान से समझना, स्पेशली ट्रांजिटिव वाला केस। मेरे बच्चे यहाँ पर हम रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। रिफ्लेक्सिव में हमें देखना है ए ए क्या रिलेशन में होगा। एग्जाम्पल सेट करते हैं, तो पहले मैंने वन वन, ये रियल नंबर पे डिफाइंड है, ठीक है, कोई भी रियल नंबर ले सकते हो। तो मैंने वन वन लिया, क्या वन वन रिलेशन में आएगा? तो मैंने देखा sir one is less than one का क्यूब, हाँ सर वन तो छोटा होता है, सॉरी इक्वल होता है वन से, इक्वल लगा तो हो रहा है, इक्वल नहीं होता तो रिफ्लेक्सिबिलिटी यहीं खत्म हो जाती। ये तो फॉलो कर गया, तो मैं इसको रिफ्लेक्सिव ही बोल नहीं दूंगा, मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूँ। मैंने ऐसे लिखा two two, two two belongs to relation, देखते हैं क्या बिलोंग कर रहा है।
तो टू इज़ लेस देन टू का क्यूब, यस सर टू तो छोटा होता है एट से, ये भी बिलोंग कर गया। फिर मैंने बोला यार ये जो पावर वाले होते हैं ना, क्यूब स्क्वायर कोई पावर आ जाए, फ्रैक्शंस के बारे में भी सोचा करो, क्योंकि आप कोई भी रियल नंबर ले सकते हो। फिर अगर आप बात करें one by two one by two जैसे स्क्वायर वाले में किया, तो क्या ये रिलेशन में आएगा one by two one by two? मेरे बच्चे वन बाई टू और यहाँ वन बाई टू का लेस देन वन बाई टू का क्यूब, तो one by two less than one by eight, तो वन बाई टू क्या छोटा होता है वन बाई एट से? नो, ये गलत स्टेटमेंट आ गई। तो one by two one by two relation को बिलोंग नहीं कर रहा है, ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। मेरे बच्चे इसी तरह से आप सिमेट्री आराम से चेक कर सकते हो। सिमेट्री में आप ले लो, यहाँ मैंने ले लिया टू, यहाँ ले लिया मैंने थ्री, देखते हैं टू थ्री बिलोंग कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, क्योंकि two is less than three का क्यूब। अब इसका रिवर्स देखते हैं, थ्री टू क्या बिलोंग करेगा रिलेशन को, यानी मैं आपको पूछ रहा हूँ क्या थ्री छोटा होता है टू के क्यूब से, तो थ्री इज लेस देन टू का क्यूब, यस सर ये तो छोटा होता है, यस सर ये तो छोटा होता है, रिवर्स भी बिलोंग कर गया, तो क्या सिमेट्रिक बोल दें? इतनी जल्दी नहीं। फिर मैंने बोला फ्रैक्शंस, फ्रैक्शंस पे भी जाओ, नेगेटिव नंबर के बारे में भी सोचो, तो टू थ्री तो बिलोंग कर रहा था, टू इज लेस देन थ्री का क्यूब, यस सर टू छोटा होता है ट्वेंटी सेवन से, उल्टा किया थ्री इज लेस देन टू का क्यूब, थ्री छोटा होता है एट से। और एग्जाम्पल हमें सोचनी है अभी मेरे बच्चे। अब मैं यहाँ पर कोई ऐसे एग्जाम्पल सेट करते हैं, मानो वन और यहाँ पे फाइव ले लेता हूँ, ठीक है, वन फाइव तो वैसे नहीं आएगा, वन फाइव क्यों लेंगे, कैन नॉट टेक फाइव, नहीं नहीं वन फाइव आएगा <laughs> सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, हाँ वन फाइव आएगा, one five belongs to relation, क्योंकि वन छोटा होता है फाइव के क्यूब से, वन इज लेस देन फाइव का क्यूब दैट इज वन ट्वेंटी फाइव। अब इसका रिवर्स क्या होता है, फाइव वन। अब बताओ क्या ये रिलेशन में आएगा? <laughs> फ्रैक्शंस नहीं लिया अभी, इसी से देखते हैं क्या फाइव वन रिलेशन में आएगा। फाइव इज लेस देन वन का क्यूब, फाइव छोटा होता है वन के क्यूब से, ये तो सरासर गलत स्टेटमेंट आ गई, तो भाई फाइव वन रिलेशन में नहीं आएगा। कुछ एग्जाम्पल्स में आपको लगेगा वो सिमेट्रिक है, बट थोड़ा प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा, तभी आपकी सोच थोड़ी सी बड़ी हो पाएगी इन क्वेश्चंस के लिए कि हमें बहुत सारी एग्जाम्पल्स के थ्रू इनको देख लेना होता है, ठीक है। ऐसे ही हमें ये सपने में नहीं आएगा <laughs> कि ये सिमेट्रिक है या रिफ्लेक्सिव ट्रांजिटिव, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी फिर जाके आपको ये समझ में आएगा, ठीक है। देखो यहाँ पर लग रहा था, तो इट इज़ नॉट सिमेट्रिक। अब बात करते हैं इसकी ट्रांजिटिव की। ट्रांजिटिव बड़ा इंटरेस्टिंग है। पहले तो आप दो पेयर बनाओ जो रिलेशन में आ रहे हैं, पहले तो वो बनाओ, फिर हम ऐसा बनाते हैं तो एक मैं थ्री ले लेता हूँ, इसके साथ एक थ्री बाई टू ले लेता हूँ। अब मैं फ्रैक्शंस में जा रहा हूँ, क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग। अब बताओ पहले ये रिलेशन में आ रहा है, यानी क्या थ्री छोटा होता है थ्री बाई टू के क्यूब से, यानी three is less than three का cube is twenty seven is eight, तो हाँ सर थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, तो थ्री छोटा होता है थ्री बाई टू के क्यूब से, ये रिलेशन में आ रहा है। अब इसके साथ दूसरा लो ट्रांजिशन वाला, यानी पहला तो आपको थ्री बाई टू लेना पड़ेगा, दूसरा सोचो आप क्या लोगे, तो three by two is one point five, तो सिक्स, सिक्स बाई फाइव लेता हूँ। आप इसमें ना रूट वाले भी पार्ट ले सकते हो, root two minus root three, ऐसे लेके भी देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल आपके सामने आएंगी। तो मैंने अभी लिया थ्री बाई टू और सिक्स बाई फाइव। अब पहले इसको देखो क्या ये रिलेशन में आ रहा है, चेक करो। Three by two is less than six by five का cube, three by two is less than six का क्यूब होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन और फाइव का क्यूब होता है वन ट्वेंटी फाइव। तो सिक्स वन सिक्स को जब आप वन ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करोगे, ये आएगा आपके पास वन पॉइंट, अ, फाइव को क्रॉस कर जाएगा, वन पॉइंट फाइव को ये क्रॉस कर जाएगा बड़े आराम से। आप डिवाइड करके देख सकते हैं, देखो टू हंड्रेड सिक्सटीन है ना, इसको मैं वन ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करूँ, पहले मैंने वन लगाया तो यहाँ पर आ गया मेरा वन ट्वेंटी फाइव, करो माइनस, सर सिक्स में से फाइव, सर वन आ गया, सर यहाँ पर इलेवन में से टू, सर नाइन आ गया, यहाँ लगाया आपने डेसिमल, ठीक है, यहाँ लगाया आपने डेसिमल, यहाँ पे लगाई एक ज़ीरो। अब वन ट्वेंटी फाइव है, ये नाइन हंड्रेड है, तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे सर, वन ट्वेंटी फाइव को जब हम सेवन से करेंगे, देखो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री कैरी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन एंड थ्री, वन कैरी, सेवन वन ज़ा सेवन एंड वन एट, एट सेवेंटी फाइव आ रहा है। अब एट सेवेंटी फाइव में अगर आप एट से करके देखो, वन ट्वेंटी फाइव एट, सर ये फोर्टी, ओके, एट टू ज़ा सिक्सटीन और सर ये ट्वेंटी टू कैरी, एट वन ज़ा टू, ये तो ज़्यादा हो गया। वन ट्वेंटी फाइव को एट से करेंगे आपका थाउजेंड आएगा, दैट उसको हम डायरेक्ट भी सोच सकते थे वैसे तो। तो यहाँ पर हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट सेवन आ रहा है, ठीक है, मैंने बोला वन पॉइंट फाइव को क्रॉस कर जाएगा तो मैंने आपको करके बता दिया। तो थ्री बाई टू होता है वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव छोटा ही होता है वन पॉइंट सेवन से, तो यानी जो दो पेयर्स मैंने लिए हैं जिसके अंदर ट्रांजेक्शन हो रही है वाकई वो रिलेशन में आ रहे हैं। अब यहाँ से थर्ड पेयर के बारे में सोचो, पहला थ्री और दूसरा सिक्स बाई फाइव, इसको सोचो थ्री और ये सिक्स बाई फाइव। अब बताओ क्या ये रिलेशन में आएंगे, चेक करना पड़ेगा। थ्री क्या छोटा होता है सिक्स बाई फाइव के क्यूब से? Three is less than six by five का क्यूब। सिक्स बाई फाइव का क्यूब हमने अभी अभी आपको करके दिखा भी दिया है, ठीक है, इसलिए मैंने पूरा ये डिटेल में भी आपको बता दिया। अब देखो सिक्स बाई फाइव का क्यूब कितना आया था, वन पॉइंट सेवन, तो थ्री छोटा है one point five, one point seven से, तो गलत स्टेटमेंट आ गई, तो इसका मतलब three six by five relation में नहीं है, तो it is not transitive relation.
तो मेरे बच्चे ये जो आपकी एग्जाम्पल थी, ये जो आपका क्वेश्चन था 5, it is a very important, और ये एमसीक्यू में बड़े आराम से बन जाएगा आपका। तो इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना। ये रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ये ट्रांजिटिव भी नहीं है। लगता है कुछ एग्जाम्पल में ये सिमेट्रिक है, रिफ्लेक्सिव भी लग रहा है, ट्रांजिटिव भी लगता है कुछ एग्जाम्पल्स में, लेकिन ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव कुछ भी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number six, very interesting. ये तो लड्डू क्वेश्चन हो गया। हमें सेट दिया जिसमें 1 2 3 है और यहाँ पर हमने एक रिलेशन ले लिया 1 2 2 1, बस दो ही पेयर है। कह रहा है कि शो that, इसने लिख दिया हुआ ये एमसीक्यू में बन सकता है कि चेक करो ये रिलेशन क्या है, एमसीक्यू में बन सकता है। तो इसने तो शो that बोल दिया कि ये सिमेट्रिक है लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। सामने दिख रहा है यार 1 2 3 सेट पे डिफाइंड है, तो 1 1 2 2 3 3 होना ज़रूरी था रिफ्लेक्सिव के लिए, तो रिफ्लेक्सिव ये नहीं है। ओके, 1 2 है तो 2 1 है, सिमेट्री तो इसमें हो रही है, ट्रांजिशन इसमें हो रही है, लेकिन ट्रांजिटिव वाला जो थर्ड पेयर चाहिए होता है वो नहीं है। देखो 1 से 2 जा रहे हैं, 2 से 1 आ रहे हैं, लेकिन 1 1 पेयर इसमें होना चाहिए था ट्रांजिटिव के लिए, जो कि नहीं है, तो इसलिए ट्रांजिटिव भी नहीं है। तो I hope ये सामने दिख रहा है हमें, that you can understand. Now the question number 7, set जो ए है वो क्या है, all books in a library of a college given by. अब देखो सेट ए किसे बोल रहा है, बुक्स जो लाइब्रेरी में बढ़ रखी है वो सेट ए है। हमें कंडीशन है X and Y have the same number of pages. अरे भाई जो बुक 1 है, जो बुक 2 इसने रखी है, उसका जो रिलेशन दे दिया दोनों कंपोनेंट्स के बीच में कि इनके नंबर ऑफ पेजेस सेम है, this is the relation. मेरे बच्चे रिफ्लेक्सिव के लिए जब मैं चेक करूंगा तो मेरे पास बुक पहले वाली जो है दूसरे वाली भी वही है, तो क्या दोनों के सेम नंबर ऑफ पेजेस होंगे? <laughs> बिल्कुल होंगे, एक ही बुक है ना, वही बुक है, तो ये बिलोंग हमेशा कर जाएगा, ये रिफ्लेक्सिव है। सिमेट्री में पहली जो बुक है और जो दूसरी जो बुक है ये बिलोंग कर रहा है, यानी सेम नंबर ऑफ पेजेस वाली मैंने बुक्स ली हैं। अगर मैं इनको इंटरचेंज करके रखता हूँ तो क्या नंबर ऑफ पेजेस डिफरेंट हो जाएंगे? <laughs> नहीं भाई, उतने ही रहेंगे, तो ये बिलोंग कर जाएगा उसका रिवर्स, ये सिमेट्रिक भी है। तीसरा हो गया transitive, first book second book के पेजेस सेम है, सेकंड बुक और थर्ड बुक के पेजेस सेम है, तो क्या फर्स्ट और थर्ड के पेजेस सेम होंगे? बिल्कुल भाई सेम होंगे, नंबर ऑफ पेजेस सेम होंगे, तो ये ट्रांजिटिव भी है, हेंस इट इज इक्विवेलेंस। लिखना कुछ नहीं है, एमसीक्यू आ रहे हैं, बस अंडरस्टैंड करना है। ये एमसीक्यू में बन सकता है, रिलेशन दिया होगा, नीचे लिखा होगा ये क्या है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ो। Now the eighth question, अब देखो एट्थ क्वेश्चन ये इक्विवेलेंस है ये, ठीक है, बड़े मस्त तरीके से आपको ये समझ आ जाएगा। हमें दिया हुआ है ए माइनस बी इवन, तो रिफ्लेक्सिव के लिए आपने बोला ए ए, तो जब आप इनको माइनस करोगे आएगा जीरो, तो जीरो को टू से करोगे तो इवन की फॉर्म ले लेगा, लाइक टू एन की फॉर्म ले लेगा, तो ये रिफ्लेक्सिबिलिटी फॉलो हो रही है। सिमेट्री की बात करेंगे कि दो नंबर को अगर आप माइनस कर रहे हो, अगर वो इवन आ रहा है, अगर उनको इंटरचेंज करके माइनस करोगे तब भी वो इवन ही आएगा, और साथ में इसने मॉड भी ले रखा है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, टू एन बना रहेगा हमारा। तो सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी होगा, ए को बी से माइनस कर रहे हो इवन आ रहा है, और बी को सी से माइनस कर रहे हो वो भी इवन दे रहा है, और ए और सी को माइनस करोगे वो भी तो इवन आएगा। तो इस पर ज़्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, it's a very simple question. Reflexive, symmetric, transitive ये तीनों है। इसके अंदर ये चीज़ें जो पूछी हुई हैं इसको ध्यान से समझना, इसको ध्यान से समझना जो इसके अंदर चीज़ें पूछी हुई हैं, ठीक है। इसमें पूछा है show that all the elements of this set are related to each other. ये क्वेश्चन ध्यान से समझो क्या बोल रहा है। कह रहा है ये जो सेट दिया ना जिसके अंदर वन थ्री फाइव रखा हुआ है, इसके जो एलिमेंट्स हैं अपने साथ ही रिलेट हो रहे हैं। तो आप सोचें सर अपने साथ ही रिलेट हो रहे हैं का क्या मतलब? इसका ये मतलब है इसके जो एलिमेंट्स है इन एलिमेंट्स के अपने साथ ही पेयर बनाओगे तो वो इस कंडीशन को फॉलो कर जाएंगे, यानी उनका डिफरेंस इवन आएगा। जैसे वन थ्री फाइव कितने पॉसिबल पेयर बना सकते हो, वन थ्री फाइव के पॉसिबल पेयर कितने बना सकते हो? तो आप लिखोगे सर एग्जाम्पल के तौर पर पहला वन वन लिख दिया, फिर आपने वन थ्री लिख दिया, फिर आपने वन फाइव लिख दिया, फिर आपने थ्री वन लिख दिया, फिर आपने थ्री थ्री लिख दिया, फिर आपने थ्री फाइव लिख दिया, फिर आप ऐसे फाइव के साथ भी बना दो। ऐसे आपने पेयर बना दिए। अब जितने भी ये पेयर दिख रहे हैं ना, इनका जो डिफरेंस है ना वो हमेशा इवन है, ये बताने की वो हमें पूछ रहा है ये। तो हेंस इनका डिफरेंस इवन आ रहा है, तो hence each element of this set related to itself, यानी उनका डिफरेंस पेयर वाइज करेंगे तो इवन आएगा। सेम क्वेश्चन है इस सेट के लिए, कह रहा also elements of this set related to each other, two four four two दो पेयर बनेंगे, या फिर two two two, two two four four बन सकता है, चार बनेंगे। तो जब भी माइनस करोगे इवन आएगा, यस इसके एलिमेंट्स इसके साथ रिलेट कर रहे हैं। थर्ड क्वेश्चन इसका क्या है, कह रहा है but no element of this set is related to this, यानी वन का पेयर बनाना है टू और फोर के साथ, यानी पेयर बनाना आपने वन टू, पेयर बनाना आपने वन फोर, ऐसे थ्री के साथ बनाना है और फाइव के साथ भी बनाना है, ठीक है। पहले हमने दो पेयर बनाए वन टू वन फोर, तो वन और टू के आपस में रिलेट कर रहे हैं, नहीं, क्यों? क्योंकि वन और टू का जो डिफरेंस है वो इवन नहीं आ रहा। दूसरा आ गया वन फोर पेयर, अब वन फोर का डिफरेंस कितना है, थ्री, इवन नहीं आ रहा। भाई ऐसे कह रहा है कि इस सेट के आप इस सेट के साथ जितने भी पेयर मर्जी बना लो वो आपस में रिलेट नहीं करेंगे, नहीं कर रहे भाई, इवन नहीं आ रहा, इवन आता तो रिलेट कर रहे होते, दैट्स ऑल। <clears throat> ये ही है। अब इसमें आगे एक्सरसाइज में कुछ खास बचा नहीं है, लास्ट के दो एमसीक्यूज हैं अच्छे समझने वाले, वो ध्यान से देखना।
अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन, ये भी बहुत सिंपल है, बिल्कुल एट्थ क्वेश्चन जैसा ही है। वहां पर इवन लिखा था, यहां पर मल्टीपल ऑफ फोर लिखा हुआ। देखो सेट है ये वाला, इंटीजर्स हैं जीरो टू ट्वेल्व, सेट जरूर देखना है, सेट के बियॉन्ड नहीं कभी चले जाना, ठीक है। जीरो से लेकर ट्वेल्व तक आपने इसमें नंबर रखे होंगे। पेयरिंग करूंगा तो सारे पेयर्स भी आप बना सकते हो ए माइनस बी को लेकर, क्योंकि सेट हमारा फाइनाइट है। अब यहाँ पे A minus B multiple of four, अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करता हूँ तो जब आप एलिमेंट ले रहे हो ए ए रिफ्लेक्सिव के लिए, दोनों सेम एलिमेंट लिए, अब इनको आप माइनस करोगे जब आप फिर उसका एब्सोल्यूट वैल्यू निकालोगे तो आंसर तो जीरो आएगा। तो जीरो को you can write four into zero, यानी फोर का मल्टीपल उसको आप दिखा पा दिखा सकते हो, फोर की मल्टीपल की फॉर्म में आप लिख सकते हो, जैसे इवन नंबर में टू एन की फॉर्म में हम जीरो को लिख पा रहे थे, तो ऐसे जीरो को मैं फोर इंटू जीरो भी लिख सकता हूँ, तो zero is multiple of four, hence proved. तो ये रिफ्लेक्सिव है भाई, ए ए वाले पेयर इसको बिलोंग कर जाएंगे। बात करते हैं सिमेट्री की। सिमेट्री में क्या है, दो नंबर को माइनस कर रहे हो और वो फोर का मल्टीपल आ रहा है, पहले तो आप ये लेट करना पड़ेगा। तो ए माइनस बी अगर फोर का मल्टीपल है तो क्या बी माइनस ए फोर का मल्टीपल नहीं आएगा? <laughs> इट इज अंडरस्टूड यार। अगर आप वन नाइन लेते हो, वन नाइन पेयर, इसमें से कोई भी दो नंबर ले लो, वन और नाइन, उनका पेयर बनाया वन नाइन, वन में से नाइन को माइनस किया, एब्सोल्यूट वैल्यू ली एट, एट फोर का मल्टीपल होता है। तो अगर मैं रिवर्स करता हूं उसको नाइन एट लिखता हूं, नाइन वन लिखता हूं, तो नाइन वन करूंगा तो जब मैं माइनस करूंगा नाइन में से वन एट आएगा, वो भी तो फोर का मल्टीपल। तो मेरे बच्चे ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है। हाँ, ये अगर सब्जेक्टिव पेपर आपका होता फिर इसको कैसे प्रूव करना होता है लिखते वक्त, वो मैं आपको ज़रूर डिटेल में करवाता, लेकिन अभी क्योंकि सेशन आपका ये टर्म वन का जो एग्ज़ाम है एमसीक्यू बेस्ड है इस सेशन के लिए, तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल आप इसको एमसीक्यू की तरह ही सॉल्व करना सीखो। ज़्यादा लेंथ इसकी बनानी नहीं हमने। सामने दिख रहा है ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों होगा। अगर ये क्वेश्चन एमसीक्यू में, एमसीक्यू की फॉर्म में आता है तो अगर उसमें ऑप्शन लिखा हुआ है ये इक्विवेलेंस रिलेशन है तो यस वही आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। ज़्यादा इसको लेंथ ही नहीं करना, इट इज़ अंडरस्टूड ये हो रहा है। एट्थ क्वेश्चन से हम इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ऐसे ये दूसरा वाला है ए और बी, यानी फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट उसने बोला इक्वल है, तो जब फर्स्ट और सेकंड कंपोनेंट इक्वल है हमेशा के लिए तो वो रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी होता है और वो ट्रांजिटिव भी होता है, क्योंकि उसमें कौन से पेयर है, one one two two three three four four five five up to twelve twelve, reflexive वाले सारे पेयर है, यानी वो identity relation है। तो अगर वो identity relation है तो वो तो हमने पढ़ रखा है, identity relation सब कुछ होता है, रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी होता है और ट्रांजिटिव भी होता है, ठीक है। अब इसमें ये वाला पार्ट देखो कि find the set of all elements related to one in each case. पहले हम फर्स्ट वाला केस ले लेते हैं। कह रहे वन को रिलेट करो और जिन एलिमेंट्स के साथ वो रिलेट हो रहा है उनका सेट बनाओ। देखो मैं सेट बना के दिखाता हूँ। मैंने ऐसे सेट बना लिया, इसके अंदर मैंने रखा वन, इसके अंदर रखा मैंने फाइव, इसके अंदर रखा नाइन और कर दिया क्लोज। तो आप सोचे सर ये क्या लिख रहे हो वन फाइव नाइन <laughs> अरे मैं मैं वो एलिमेंट्स लिख रहा हूँ जो वन के साथ रिलेट हो सकते हैं। देखो वन वन पेयर अगर मैं बनाऊंगा, इस वन का मैं इन तीनों के साथ पेयरिंग कर रहा हूँ, वन का वन के साथ जब मैं पेयर करूंगा डिफरेंस कितना आएगा, जीरो, फोर का मल्टीपल रिलेट हो गया। फिर इस वन को मैं फाइव के साथ लिखूंगा, फाइव वन का डिफरेंस फोर, फोर का मल्टीपल <laughs> रिलेट हो गया फाइव के साथ। अब इस वन को मैं नाइन के साथ लिखूंगा, नाइन वन का डिफरेंस एट, that, that is four का मल्टीपल <laughs> तो नाइन भी रिलेट हो गया। तो आपको ऐसे एलिमेंट्स लिखने हैं जो वन के साथ रिलेट हो रहे हैं। रिलेट बोले तो according to this relation, that's all. ऐसे जो सेकंड पार्ट है उसके लिए आप ढूंढोगे वन के साथ कौन कौन रिलेट हो रहा है आउट ऑफ these elements, तो खाली एक ही आएगा वन, क्योंकि वन के इक्वल कौन होता है, वन ही होता है ना <laughs> टू थोड़े लिख दोगे। रिलेशन है दोनों इक्वल है, रिलेशन क्या है दोनों इक्वल है, तो ओनली सेकंड पार्ट के लिए आंसर आएगा आपका only single element one, that's all. ये वाले पार्ट आप देख सकते हैं, बाकी इक्विवेलेंस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेफिनेशन ही आपको ध्यान में रखनी है। Now the tenth, very interesting, बिल्कुल शॉर्ट में बताऊंगा इसका आंसर, बिल्कुल शॉर्ट में। फर्स्ट क्वेश्चन किया ना जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन, उसी की ये एग्जाम्पल्स है। यानी इसमें इसने, अ, हमें कंडीशन दे रखी है, कौन सा सिमेट्रिक है, वो रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए, वो ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए। अगर आपने फर्स्ट क्वेश्चन देखा है तो फर्स्ट क्वेश्चन में जितने भी हमने पार्ट किए हैं उसमें ये वाले पार्ट कवर हो जाते हैं ऑलमोस्ट। उसमें देखा कई कोई रिफ्लेक्सिव आ रहा है, सिमेट्रिक आ रहा है, लेकिन ट्रांजिटिव नहीं आ रहा, वो वाले एग्जाम्पल यहाँ डाल दो। <laughs> लेकिन अगर खुद से एग्जाम्पल्स बनानी पड़े वो कैसे बनानी है वो मैं आपको सिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट पार्ट है इसमें लिखा हुआ है सिमेट्रिक होना चाहिए रिलेशन, लेकिन वो रिफ्लेक्सिव या ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए। एक एक पार्ट हम लेंगे, ठीक है, एक एक पार्ट लेंगे। मैं यहाँ पर सारे पार्ट लिख देता हूँ कि क्या है। देखो ये, अ, ये होता है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, ठीक है। शॉर्ट में लिख रहा हूँ R S T, reflexive, symmetric, transitive. सारे पार्ट में ऐसे लिखूंगा, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव। इनके सामने एग्जाम्पल डालता जाऊंगा, reflexive, symmetric, transitive, reflexive, symmetric, transitive, reflexive, symmetric and transitive. पहले पार्ट में क्या है, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है, सिमेट्रिक होना चाहिए। दूसरे पार्ट में क्या है, रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए, रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए। थर्ड पार्ट में क्या है, ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए, ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए। फोर्थ पार्ट में क्या है, नॉट सिमेट्रिक, सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए। फिफ्थ पार्ट में क्या है, रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए। चलिए, जिस पे मैं टिक कर रहा हूँ वो होना चाहिए और जिस पे क्रॉस लगा दिया वो नहीं होना चाहिए। एक एक एग्जाम्पल इनके सामने इनकी लिख देते हैं।
तो जब भी आप, जब भी आप कोई relations बना रहे हो उससे पहले आपको सेट दिखाना पड़ता है किस सेट के एलिमेंट्स के ऊपर आप रिलेशन को डिफाइन कर रहे हो। तो सभी एग्जाम्पल्स के लिए हम सिंगल सेट ले लेते हैं, सिंपल सा, दैट इज 1 2 3। इस पे मैं रिलेशन बनाता हूँ। पहला है मेरा रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए, ये तो बड़ा मस्त है। तो मैंने यहाँ पर बना दिया 1 1 1 1, क्यों और छोटा कर देता हूँ, क्यों इतना बड़ा हमने करना है इसको, रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए ना, तो जो आइडेंटिटी वाले एलिमेंट्स हैं उनको मत लिखो, उनको मत लिखो, यानी 1 1 2 2 3 3 मत लिखो, रिफ्लेक्सिव तो वो होगा नहीं कभी भी। फिर, फिर ट्रांजिटिव भी नहीं होना चाहिए, तो उसकी एग्जाम्पल अभी देखते हैं। पहले हम ऐसे लिख रहा हूँ 1 2 2 1, इसको कर दिया क्लोज। मैंने देखा ये सिमेट्रिक है, हाँ सिमेट्रिक है, 1 2 2 1, ट्रांजिशन इसके अंदर हो रही है, 1 से 2 और 2 से 1 जा रहे हैं, ट्रांजिशन इसके अंदर हो रही है। ट्रांजिशन से जो तीसरा पेयर हमें एसी ढूंढना होता है वो यहां पर कौन बन रहा है, 1 1, कौन बन रहा है, 1 1, जो कि इसमें नहीं है, तो इसलिए ट्रांजिटिव भी नहीं है। तो ये कौन सी एग्जाम्पल हो गई, रिफ्लेक्सिव नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है, ये सिमेट्रिक है, दैट्स ऑल। बस ऐसे एग्जाम्पल बनानी सोच के। नेक्स्ट इज रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक, और रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए, ट्रांजिटिव होना चाहिए। तो मेरे बच्चे, मेरे बच्चे यहाँ पर मैं खाली ऐसे लिख देता हूँ, अ, 5 नहीं ले सकता, सॉरी, 5 तो मेरे सेट में है नहीं, आई कैन नॉट टेक 5, तो I am just writing 2 3, इसको यहीं क्लोज कर देता हूँ। <laughs> बेस्ट एग्जाम्पल। क्या ये रिफ्लेक्सिव है? नो, क्योंकि इसमें 1 1 2 2 3 3 नहीं है। क्या इसमें सिमेट्री हो रही है? नो, 2 3 तो 3 2 होना चाहिए था, नहीं हो रहा। ट्रांजिटिव है? यस, ये ट्रांजिटिव है। क्यों? क्योंकि ट्रांजिटिव नहीं कब होता है, जब ट्रांजिशन वाले पेयर होते हैं, ए बी बी सी होता है और ए सी नहीं होता, तब वो ट्रांजिटिव नहीं होता। अब जब ट्रांजिशन वाले पेयर ही नहीं है, जैसे 2 3 है, 3 के आगे कुछ नहीं है, ट्रांजिशन नहीं हो रही 3 की, तो वो ट्रांजिटिव ही होता है। ठीक है, पीछे भी हमने देखा भी क्वेश्चन और एग्जाम्पल भी मैंने आपको डेफिनेशन बता रखी है, तो it is the example of second part. Next is reflexive symmetric but not transitive. अब यहां पे देखो ये रिफ्लेक्सिव होना चाहिए, तो इस सेट के अकॉर्डिंग आपको 3 पेयर लिखने ही लिखने, 1 1 2 2 3 3, ये लिखने ही लिखने, बट यहां छोड़ो मत, अगर यहां छोड़ दोगे तो वो ट्रांजिटिव हो जाएगा। देखो रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ये है लेकिन ट्रांजिटिव भी है। अब कुछ ऐसा करो कि ये ट्रांजिटिविटी इसकी डिस्टर्ब हो जाए, तो हम ऐसा करते हैं कि इसमें कोई एलिमेंट डाल देते हैं लाइक रेंडमली 3 2, ठीक है। अगर 3 2 डाला फिर मेरे को 2 3 भी डालना पड़ेगा, लो 2 3 डाल दिया। अब यहाँ पे डिस्कशन करते हैं क्या ये ट्रांजिटिव है? तो ट्रांजिटिव का मैं बार बार आपको शॉर्टकट बताता हूँ कि अगर आपको कंफ्यूजन हो तो क्या करो, इन एलिमेंट्स को जल्दी से वर्टिकली लिख लिया करो। जितने भी एलिमेंट्स आप यहाँ पे लिखते हैं, देखो मैं सारे लिख रहा हूँ, वन वन, फिर मैं लिखा टू टू, फिर मैं लिखा थ्री थ्री, फिर मैं लिखा थ्री टू, फिर मैं लिखा टू थ्री। ऐसा मैं क्यों लिखता हूँ? मैंने वन वन लिखा ना, तो फिर मैंने देखना इसमें से कोई वन से स्टार्ट हो रहा है, सर कोई भी नहीं स्टार्ट हो रहा है तो इसको चेक नहीं करना। फिर मैं लिखा टू टू, फिर यहाँ से कोई देखो टू से स्टार्ट हो रहा है, हाँ सर ये टू से स्टार्ट हो रहा है लास्ट वाला टू थ्री, तो इससे बना टू थ्री, टू थ्री उसमें है, ट्रांजिटिविटी अभी हो रही है। फिर मेरा आ गया थ्री थ्री, तो कोई थ्री से स्टार्ट हो रहा है, यस सर ये वाला थ्री टू, तो इससे बना मेरा थ्री टू, हाँ सर थ्री टू भी इसमें है। फिर मेरा आ गया थ्री टू, टू से कोई स्टार्ट हो रहा है सर, दो हो रहे हैं, एक तो टू टू स्टार्ट हो रहा है तो इससे थ्री टू बन रहा है, थ्री टू है। फिर दूसरा वाला टू थ्री स्टार्ट हो रहा है, वो भी साइड में लिख के मैं चेक कर सकता हूँ टू थ्री, तो थ्री टू टू थ्री, उससे थ्री थ्री बना तो थ्री थ्री भी है, ट्रांजिटिविटी अभी तक हो रही है। फिर मेरा आ गया लास्ट टू थ्री, क्या कोई थ्री से एंड हो रहा है, यस सर ऊपर थ्री टू एंड हो रहा है तो टू टू आ रहा है। फिर एक एंड ये भी हो रहा है थ्री से, तो इसका भी लिखा थ्री थ्री, सर इसका टू थ्री वो भी आ रहा है। तो अभी तक मैंने जितने भी पेयर्स यहाँ पे लिखे हैं वो ट्रांजिटिविटी दिखा रहे हैं। अब मेरे को ऐसा लिखना है कि ये ट्रांजिटिविटी इसकी फेल हो जाए, हम इसके अंदर एक एलिमेंट और रख देंगे। देखो जो मैंने एग्जाम्पल लिए ना वन टू थ्री, इसमें तीन एलिमेंट रखे हैं, टोटल इसमें एलिमेंट्स बनते हैं, पेयर बनते हैं नाइन, ए क्रॉस ए करो तो टोटल नाइन पेयर्स आएंगे, तो नाइन में से मैंने कितने रख चुका हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव। अब एक मैं एक पेयर और रख लेता हूँ, इसमें एक पेयर और रख लेते हैं, वन थ्री रख लेते हैं। अब मैंने वन थ्री रखा तो मेरे को थ्री वन भी तो लिखना पड़ेगा, क्यों क्यों लिखना पड़ेगा, क्योंकि सिमेट्री भी तो बनानी है ना, वन थ्री लिखा तो थ्री वन लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैंने वन थ्री लिख दिया और थ्री वन भी लिखा है। फिर ट्रांजिटिविटी चेक करते हैं अभी इसकी, वन थ्री थ्री से कोई स्टार्ट हो रहा है, हाँ सर थ्री से ये भी स्टार्ट हो रहा है, ये भी थ्री से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं यहाँ पर मैं यहाँ पर वन थ्री थ्री वन लिख चुका हूँ, तो थ्री से जो स्टार्ट हो रहा है तो मेरा आ गया थ्री टू, तो वन टू है सर इसमें, अरे सर वन टू नहीं है, मज़ा आ गया <laughs> वन टू नहीं है। देखो मैंने वन थ्री रखा और वन थ्री का मैंने थ्री टू के साथ ट्रांजेक्शन ले ली, थ्री टू के साथ जो कि है इसमें, तो वन थ्री थ्री टू, और जब मैंने वन टू किया तो वन टू तो मेरे को दिखा ही नहीं रिलेशन, वन टू तो है ही नहीं, जल्दी से इसको क्लोज कर दो। <laughs> तो ये ट्रांजिटिव नहीं है, यानी अगर आप तीन सेट का तीन एलिमेंट्स का कोई एग्जाम्पल लेते हो तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन पेयर्स उसमें रखो, सेवन पेयर जिसमें रिफ्लेक्सिव वाले आ जाए सारे। सिमेट्री के लिए दो पेयर आपको लेने हैं, उनका दोनों का रिवर्स भी रखना है, टोटल सेवन हो गए, दो बच गए उनको मत रखो, ट्रांजिटिविटी फेल हो जाएगी, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव नहीं है। I hope आपको समझ आ रहा है। तो नेक्स्ट is reflexive होना चाहिए, ट्रांजिटिव भी होना चाहिए, सिमेट्री गड़बड़ करनी है। रिफ्लेक्सिव होना चाहिए तो one one two two थ्री थ्री ये रखने पड़ेंगे। अब क्योंकि ये ट्रांजिटिव होना चाहिए तो मैं यहाँ मानो वन थ्री रख लेता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ। देखो चेक करो ट्रांजिटिविटी, ट्रांजिटिविटी चेक करो। तो सर वन थ्री रखा, वन थ्री सर पहले भी था, वन थ्री तो थ्री टू तो नहीं था ना, तो ट्रांजिटिविटी देखने के लिए फिर मेरे को इसको वर्टिकली लिखना है। One one two two three three and one three. One से कोई स्टार्ट हो रहा है सर, एक ही स्टार्ट हो रहा है वन थ्री, तो इससे वन थ्री बना सर, हाँ ट्रांजिटिव हो रहा है। फिर टू से कोई भी नहीं स्टार्ट हो रहा है, खुद ही है। थ्री, थ्री से कोई भी स्टार्ट नहीं हो रहा, वन थ्री थ्री से एक स्टार्ट हो रहा है, दैट इज थ्री थ्री, तो इससे वन थ्री आया जो कि है। तो यहाँ तक ट्रांजिटिविटी आ रही है। सिमेट्री इसकी गड़बड़ है क्योंकि मैंने वन थ्री रखा है तो उसका रिवर्स क्या होता है थ्री वन, जो कि नहीं रखा हो। तो this is example of reflexive transitive but not symmetry. बच्चे मेरे लास्ट आपके लिए छोड़ रहे हैं जो कि बहुत ईजी है, इसको रिफ्लेक्सिव नहीं रखना, सिमेट्री और ट्रांजिटिव की एग्जाम्पल आपने बना लेनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now the question number eleventh. देखो इलेवेंथ में आपको वैसे ही समझा देता हूँ कि इसमें पढ़ लो आराम से। इसमें देखो कंडीशन क्या दे रखी है, हमें तो इक्विवेलेंस बताना है, ठीक है। इक्विवेलेंस ये है, प्रूव करना इक्विवेलेंस है। आपको मैं रिलेशन समझाता हूँ, इसमें रिलेशन क्या पूछा हुआ, इसमें रिलेशन पता क्या है, इसमें रिलेशन है कि हमारे पास किसी सेट पे डिफाइंड है। सेट क्या है, all the points in a plane, ठीक है, all the points in a plane. Set का कुछ नाम है ए, तो relation A, relation R defined on A, it is like this, OP is equal OP comma OQ such that OP is equal to OQ, that's all. ये रिलेशन है जो उसने इतनी बड़ी इंग्लिश में आपको स्टेटमेंट दी है ना, उसका ये मतलब है, उसको सेट बिल्डर फॉर्म में मैंने कन्वर्ट कर दिया। अब इसको समझो क्या है, हमें रिलेशन दिया हुआ है कि ओरिजिन से कोई भी दो पॉइंट समान दूरी पर है, बस ये रिलेशन है, OP equal to OQ। Origin से कोई भी दो पॉइंट समान दूरी पर है, सेम डिस्टेंस पर है, दिस इज द रिलेशन। अब इसके रिस्पेक्ट में आप जब रिफ्लेक्सिबिलिटी चेक करोगे तो पहला आप डिस्टेंस रखोगे ओपी, तो दूसरा डिस्टेंस भी तो ओपी ही लिखना पड़ेगा रिफ्लेक्सिव के लिए, ओपी ओपी, तो क्या ओपी ओपी के इक्वल होता है? बिल्कुल होता है, यानी ये दोनों डिस्टेंस सेम आने चाहिए, दैट इज द रिलेशन। तो रिफ्लेक्सिव फॉलो हो जाएगा। सिमेट्री में अगर आप बोलते हो ओपी और OQ रिलेशन में है, यानी आप ये बोल रहे हो ओपी और OQ इक्वल है, तो अगर ओपी और OQ इक्वल है तो क्या OQ और ओपी इक्वल नहीं होएंगे? <laughs> बिल्कुल होएंगे, यानी उसका रिवर्स भी वहां पर होगा, सिमेट्री भी होगी, अरे भाई ट्रांजिटिव भी होगा। अगर एक डिस्टेंस दूसरे के इक्वल है, दूसरा डिस्टेंस तीसरे के इक्वल है, तो पहला वाला भी तो तीसरे के इक्वल आ ही जाएगा, दैट्स ऑल। तो ये इक्विवेलेंस रिलेशन है, इसमें कुछ खास नहीं है।
लास्ट इसकी जो स्टेटमेंट है वो आप देख सकते हैं, show that the set of all points related to a point P other than origin, इसका मतलब होता है अदर देन ओरिजिन, मतलब पॉइंट है ओरिजिन नहीं लेना इसमें, is a circle passing through the point P with origin as a centre. इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? इस स्टेटमेंट का ये मतलब है कि ओरिजिन से ये जो पॉइंट बैठा हुआ है आपका पी, गिवन रिलेशन के अकॉर्डिंग ये सर्कल बनाएगा। बस इतनी सी बात है, वो प्रूव करना है। इट इज ऑब्वियस वो सर्कल बनाएगा। इस पॉइंट को आप कहीं पर भी ले जाओ, लेकिन ओरिजिन से समान दूरी पर रखना भाई। <laughs> यानी जितना ओपी डिस्टेंस है, मानो ये 5 यूनिट है, तो इसको 5 यूनिट मेंटेन करके रखना, पी को कहीं भी ले जाओ, तो कहीं पर भी आप सराउंडिंग्स में ले जाओगे तो वो हमेशा क्या बनाएगा, वो सर्कल बनाएगा। बस यही बताना था आपको। तो set of points which are making circle is the required set, that's all. चलिए आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 12th, जो कि बहुत सिंपल है, आपके लिए छोड़ रहे हैं इक्विवेलेंस के लिए, जो इसका पार्ट है, अ, तो नीचे अलग से कुछ कंडीशन है वो मैं आपको समझा देता हूँ। इक्विवेलेंस ये है, ठीक है, क्यों है? क्योंकि रिलेशन क्या है, ट्राइंगल 1 is similar to triangle 2। Orally समझा दो जल्दी से। अगर एक ट्राइंगल है, दूसरी भी वही ट्राइंगल है, क्या दोनों ट्राइंगल जो कि सेम है आपस में सिमिलर होती हैं? <laughs> बिल्कुल एक ही ट्राइंगल है यार, तो अपने साथ तो सिमिलर होती ही है, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव है। सिमेट्री कैसे समझनी है, एक ट्राइंगल दूसरी के साथ सिमिलर है तो वो दूसरी वाली क्या पहले के साथ सिमिलर होगी? <laughs> इट इज ऑब्वियस सिमेट्रिक भी है। Triangle 1 is similar to triangle 2 and triangle 2 is also similar to triangle 3। तो क्या ट्राइंगल 1 और ट्राइंगल 3 सिमिलर होंगी? बिल्कुल होंगी। इसको और अच्छे से देखने के लिए, समझने के लिए NCERT की जो एग्जाम्पल है वो ट्राइंगल पे ही भी एक एग्जाम्पल है, उसको ज़रूर देख लेना। तो इक्विवेलेंस रिलेशन तो हो गया, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव, ये तीनों है। अब बात करते हैं इसने जो नेक्स्ट दिया हुआ है, कह रहा है consider 3 right triangles T one जिसकी साइड्स ली इसने 3 4 5, एक ट्राइंगल और ले ली जिसकी साइड्स ये है, और एक ट्राइंगल और ले ली जिसकी साइड्स ये। फिर क्वेश्चन है इसका, which triangles among T one, T two, T three are related. मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ। There are 3 right angle triangle, 1 2 and 3। There are 3 right angled triangle, इसकी साइड्स हैं 3 5 4, इसकी कितनी है, 12 वाली है ये, हाँ 5 12, 5 12 एंड 13, और लास्ट वाली 6 8 10, 6 8 और 10। ये ट्राइंगल 1 है, ये ट्राइंगल 2 है, ये ट्राइंगल 3 है। कह रहे हैं इन तीनों में से दो दो का पेयर बनाओ, यानी ऐसे पेयर बनाओ, टी वन का टी टू के साथ बना लिया, टी वन का टी थ्री के साथ बना लिया, टी टू का टी थ्री के साथ बना लिया, तीन पेयर हमारे पास बन गए। कह रहा है इसमें से कौन से पेयर उस रिलेशन को फॉलो कर रहे हैं जो गिवन रिलेशन है। क्या रिलेशन है? सिमिलर का, यानी क्या टी वन टी टू के साथ सिमिलर होगी, क्या टी वन टी थ्री के साथ सिमिलर होगी, क्या टी टू टी थ्री के साथ सिमिलर होगी, बस ये देखना है। मेरे प्यारे बच्चे साइड्स हमें गिवन है तो रेशो देखो ना इनकी, यानी एस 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 लगा दो, साइड्स अगर प्रोपोर्शनल है तो वो सिमिलर होता है, ये आपने पढ़ा हुआ टेंथ क्लास में। तो कौन कौन सी साइड्स प्रोपोर्शनल आ रही है? Three five five thirteen four twelve, इनका कोई मैच नहीं आ रहा, तो टी वन और टी टू पेयर रिलेशन में नहीं आएगा। फिर टी वन टी थ्री देखते हैं, टी वन में three five four, T one में थ्री फाइव और फोर, और टी थ्री में है सिक्स टेन और एट। हाँ सर ये प्रोपोर्शनल आ रहा है। देखो three by six one by two, five by six one by two, four by eight one by two. तो टी वन और टी थ्री जो दो Triangles हैं ये दोनों सिमिलर आ रही है, यानी ये ऐसा पेयर है जो उस रिलेशन को फॉलो कर रहा है। तो एक पेयर हमारा ये बन गया, चलो ये तो आ गया रिलेशन में। टी टू टी थ्री को देखो, टी टू में है, टी टू में है फाइव थर्टीन और ट्वेल्व, और उसमें है सिक्स एट और टेन। क्या ये प्रोपोर्शनल आएंगी किसी तरह से? नो, ये प्रोपोर्शनल नहीं आएंगे, तो ये वाला पेयर भी रिलेशन में नहीं आएगा। तो सिर्फ टी वन और टी थ्री इन तीनों पेयर में रिलेशन में आ रहा है, दैट्स ऑल। तो T one T three is the right answer. तो बस ये लास्ट में कुछ पूछ लेगा तो स्टेटमेंट समझ आना चाहिए, और कुछ इसमें है नहीं, स्टेटमेंट को अच्छे से समझना है। ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। यहाँ पर पॉलीगन्स आ गए, पॉलीगन्स हमारी Triangles भी होती हैं, क्वाड्रिलेटरल्स भी होते हैं, पेंटागन, हेक्सागन, सारी चीज़ें, ठीक है। दे आर ऑल पॉलीगन्स जिसकी थ्री या थ्री से ज़्यादा साइड्स होती हैं। हमें रिलेशन दिया हुआ है कि दो पॉलीगन्स हैं जिनकी सेम नंबर ऑफ साइड्स हैं, <laughs> दैट इज द रिलेशन। जैसे बुक्स वाला किया था ना, सेम नंबर ऑफ पेजेस, यहाँ पर सेम नंबर ऑफ साइड्स हैं, तो ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव तीनों आ जाएगा। इसमें जो नेक्स्ट पूछा हुआ है ये आपके लिए छोड़ते हैं, अगर आपको नहीं आएगा प्लीज़ आप कमेंट करें, मैं आपको करके फिर दिखा दूंगा आराम से। सिंपल है ये, ठीक है, बहुत सिंपल है। ये पैरेलल वाला क्वेश्चन है, जैसे सिमिलर Triangles था, कॉन्ग्रेंट Triangles होता है, ऐसे ये पैरेलल वाला क्वेश्चन है, ये बड़ा सिंपल है। दो लाइन आपस में पैरेलल होती है, कम नहीं होती हैं, बस ये सोचना है। अगर रिफ्लेक्सिव के लिए सोचोगे, फर्स्ट लाइन और दूसरी लाइन दोनों सेम ही लाइन है तो वो पैरेलल मानी जाएंगी, एक लाइन अपने साथ ही पैरेलल मानी जाती है। फिर सिमेट्री के लिए जब सोचोगे, सिमेट्री के लिए तो एक लाइन दूसरे के साथ पैरेलल है तो दूसरी के पहले के साथ पैरेलल नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी। ये चीज़ सेम है जब ट्रांजिटिव की मैंने डेफिनेशन समझाई थी ना आपको फर्स्ट लेक्चर में, उसमें ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। सो प्लीज़ आप इसको कर लेना मेरे बच्चे। हाँ, लास्ट वाला मैं करवाता हूँ। ये क्या लिखा है, आर इज इक्विवेलेंस, चलो इक्विवेलेंस हम कर लेंगे। नेक्स्ट क्या है, find the set of all lines related to this line. कह रहा है y is equal to two x plus four के साथ जितनी भी लाइन्स रिलेट करती हैं उनका सेट बनाओ।
रिलेट करती हैं इस लाइन के साथ का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है वो लाइंस लिखो जो इसके साथ पैरेलल हैं। बच्चे 11th में आपने पढ़ा कि दोनों का अगर स्लोप, दो लाइंस का अगर स्लोप इक्वल है तो वो पैरेलल होती हैं। क्लास, अ, 10th में भी आपने एक कंडीशन पढ़ रखी है, A one by A two is equal to B one by B two is not equal to C one by C two, ठीक है, ये भी पैरेलल की कंडीशन है। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपको लिखना है y is equal to two x plus something let it be k where k is any real number. तो ये जो मैंने लाइन बनाई है इसके अंदर k different different real number डालते जाओ, वो इसके साथ पैरेलल ही आएंगी, क्योंकि मैंने y और x के कोफिशिएंट प्रोपोर्शनल ले लिए हैं। यही पैरेलल लाइंस का डेफिनेशन होता है। तो this is a required set of lines which are parallel to the given line, that's all. चलिए आगे बढ़ते हैं। Now the question number 15, MCQ based, जो कि बहुत सिंपल और इंटरेस्टिंग भी है, बीच में आपको हंसी भी आएगी, <laughs> ध्यान से सुनना मेरे बच्चे। यहाँ पर क्या है, हंसी इसलिए आएगी कुछ पार्ट आपके वैसे रिजेक्ट हो जाएंगे, <laughs> इसलिए थोड़ा सा हंस देना। कह रहा है आर इज अ रिलेशन, ठीक है, R is a relation in the set 1 2 3 4, 4 elements हैं सेट पे, उस पर कोई रिलेशन डिफाइन जिसके सारे पेयर बना के दिए उसने, 1 2 2 2 1 1 4 4 1 3 3 3 एंड 3 2। देखो 1 2 3 4 चार है, चार एलिमेंट्स हैं, तो 1 1 2 2 3 3, तो 4 4 तो मेरे को दिख ही गया इसके अंदर। देखो 1 1 भी है, 2 2 भी है, 3 3 भी है और 4 4 भी है, यानी ये हमेशा रिफ्लेक्सिव तो है ही है। तो जिस पार्ट में ऐसा लिखा है कि वो रिफ्लेक्सिव नहीं है, वो पार्ट तो पहले आप उड़ा दो, <laughs> एक ऑप्शन कम हो जाएगा। तो इसने कहीं लिखा है वो रिफ्लेक्सिव नहीं है, हाँ सी पार्ट में, इसको उड़ा दो भाई, एक ऑप्शन आपका कम हो गया। आई ना हंसी, रिफ्लेक्सिव तो ये है। अब हम सिमेट्री चेक करते हैं, 1 2 का रिवर्स कौन होता है, 2 1, ओहो 2 1 ही नहीं है, 2 1 ही नहीं है, तो ये सिमेट्रिक नहीं है। अगर कहीं लिखा है ये सिमेट्रिक है वो पार्ट भी उड़ा दो, कहीं लिखा है ये सिमेट्रिक है पहला पार्ट उड़ा दो, ये सिमेट्रिक नहीं है। इक्विवेलेंस लिखा है ये पार्ट भी उड़ा दो, ए भी उड़ा दिया, डी भी उड़ा दिया, सी तो फिर बी बचा, और कुछ चेक करना ही नहीं है, और कुछ चेक करना ही नहीं, तो B part is the right answer. लेकिन अगर पूरा डिटेल में समझना हो तो देख लो यार, ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक तो ये था नहीं, ट्रांजिटिव भी है ये। सभी पेयर जितने भी आपको ये पेयर्स दिखते हैं, इनका मैंने शॉर्टकट बताया, इनको वर्टिकली लिखो और इनके साथ ट्रांजिशन वाले पेयर एडजस्ट करते जाओ, देखो फिर तीसरा वाला इसी वाला जो होता है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे ये बड़ा सिंपल था, ठीक है, B part is the right answer. चलिए नाउ द 16 क्वेश्चन, अब तो ये मस्त तरीके से आपको आराम से समझ में आ जाएगा। रिलेशन है a equal to B minus two, ये रिलेशन दिया हुआ है, यानी जो आपका फर्स्ट कंपोनेंट है वो बी माइनस टू के इक्वल है, यानी दोनों का रिलेशन कुछ इस तरह से ले लेते हैं, अ, 2 को मैं इधर ले जाता हूँ, ए को उधर ले जाता हूँ, लाइक दिस। इस चीज़ को थोड़ा सा एडजस्ट कर लिया, आप ऐसा समझो b minus a equal to 2, ऐसा समझ सकते हैं।
यानी दोनों का डिफरेंस टू मेंटेन होना चाहिए। अगर ये कंफ्यूजिंग लग रहा है तो यहीं से मैं समझा देता हूँ यार, यहीं से समझा देता हूँ। क्या करना है, नेचुरल नंबर पे डिफाइंड है, नेचुरल नंबर पे डिफाइंड है, और बी आपका जो है यानी सेकंड कंपोनेंट जो है वो सिक्स से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर भी बड़े मज़े की बात है कि जहाँ पर सेकंड कंपोनेंट सिक्स से छोटा है, पहले तो वो पार्ट उड़ा दो, <laughs> ए उड़ गया, और, और नहीं उड़ाना। अब सेवन की बात करते हैं, सेवन तो सिक्स से बड़ा है, चलो ठीक है। तो यहाँ पर हम, हमने रखा सेवन, यानी बी मैंने रखा सेवन। तो जब मैं बी यहाँ पे सेवन रखूंगा तो सेवन माइनस टू कितना होता है, फाइव। तो मेरा जो पेयर बनेगा वो ए, अ, फाइव सेवन बनेगा। तो सेवन के साथ तो एट बना हुआ है, इसको भी उड़ा दो। अब आया एट वाले, तो मेरा सेकंड कंपोनेंट एट, तो इस बी की जगह लिखो एट, एट माइनस टू करोगे कितना आएगा, सिक्स, यानी सिक्स एट पेयर बनेगा। तो सिक्स एट पेयर तो सी वाला, ये तो हो नहीं सकता, तो C part is the right answer. आता समझ? तो मेरे बच्चे ये थी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन जो पूरी डिटेल में मैंने आपको करवा दी है। मेरे बच्चे प्रॉपर नोट्स बना लेना। इसके बाद मैं आपको इसी relations पे कुछ एमसीक्यूज करवाऊंगा, ठीक है। आपके NCERT के ही हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके अभी बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं, जो टर्म वन का आपका एग्जाम होने वाला है। चलिए बच्चे अभी के लिए इतना ही। Thank you, bye bye, take care.